नमस्ते सभी को, फिर से एक बार सभी का स्वागत है। आ, जो लोग हमारे साथ अभी जो सेकंड सेशन के बाद लंच के बाद जुड़े उन सब का भी हार्दिक स्वागत है आत्मीय विश्वविद्यालय की ओर से। आ, खास करके जो एफडीपी में अभी निरंजन भैया और आ, संजीव भैया जो पधारे, आपका यहाँ से खूब खूब धन्यवाद और स्वागत है। आप इतनी दूर से यहाँ पे आए और जो भी लोग लंच के बाद यहाँ पे उपस्थित हुए सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है आत्मीय विश्वविद्यालय में आठ दिन के पूरे वर्कशॉप में और जीवन विद्या सामाजिक शिविर में। धन्यवाद, थैंक यू।
नमस्कार। तो अभी डेढ़ दो घंटे हम लोग सप्ताह भर के सिलेबस की कुछ चर्चा करते हैं। सिलेबस क्या है? सप्ताह भर हम कौन से मुद्दों पर चर्चा करेंगे, ठीक है। तो ये एक जिसको हम कहेंगे कि जिसे हम समझना कह रहे हैं, क्या समझना है और जिसे हम प्रक्रिया कहते हैं, समझने की प्रक्रिया कैसे है, प्रोसेस।
तो समझना क्या है, फिर से एक बार, और समझने की प्रोसेस क्या है, प्रक्रिया क्या है। तो पहले हम समझना क्या है इस पर कुछ चर्चा करते हैं। तो जैसा कि सबको Jeevan Vidya Parichay Shivir,
हेलो ठीक हेलो।
इसको तो हमने सुना, तो हम लोग प्रयास करेंगे कि ये जीवन विद्या कह रहे हैं तो उसका अर्थ क्या है, इसमें क्या समझना है। तो जीवन विद्या ये कह रहे हैं, इसका अर्थ है जीने की कला। हो गया। जीवन विद्या का मतलब है जीने की कला। कला का मतलब क्या हुआ? कला का मतलब है खूबी। खूबी को पहचान पाना, समझ पाना, उसका अभ्यास कर पाना। उदाहरण, सभी के घर में छोटे बच्चे होते हैं। छोटे बच्चों को बड़ा करना, ये क्या हुआ? छोटे बच्चों को क्या करना? बड़ा करना, ये क्या हुआ? ये, ये, ये क्या है? ये एक कला है, है कि नहीं? बच्चा तो अपने आप बड़ा होता है, ये तो हमने देखा ही है, उसके माइलस्टोन हम रिकॉर्ड करते।
रेंगता है, हिंदी समझते कि नहीं? रेंगना, फिर खड़े होना, फिर चलना, बोलना, ये सारे माइलस्टोन हम तो रिकॉर्ड करते हैं, करते भी हैं। फिर उसमें कला क्या हुई? ये तो अपने आप होगा। कोई बच्चा पहले बोलता है, कोई बच्चा बाद में बोलता है, पर बोलेगा जरूर। कोई बच्चा पहले चलता है, कोई बाद में चलता है, पर चलेगा जरूर। मैं जनरल बात कर रहा हूं। फिर बच्चे को बड़ा करना, ये कला क्या हुई? परिवार में बच्चा बड़ा होता है, इसका मतलब है कि परिवार के सभी सदस्यों को वो कला अवगत है। तब हम कहेंगे कि हम परिवार में जीते हैं, जब हम बच्चे को बड़ा करते हैं और वो कला हमको पता है, वो ज्ञात है। पर ये कला क्या हुई? तो ये कला हुई बच्चे की खूबियों को पहचानना और उन खूबियों को तराशना, उसको रास्ता देना, ये कला है। और यदि इस कला में हम कमजोर पड़ गए तो रिजल्ट क्या दिखता है? वो एक छोटी सी इधर लगाई थी एक फिल्म, है कि नहीं? एक बहुत छोटा सा उदाहरण है, आप सबने पढ़ा भी होगा। जब तक सात साल का बच्चा नहीं होता है, एक चेक है, सब लोग करते, जैसे ये इधर छू पाता है, ऐसे इधर छू लिया मतलब बच्चे का ब्रेन तैयार है। ये नहीं पहुंचता है, इसका मतलब बच्चे का ब्रेन अभी तैयार नहीं है।
है ना ये टेस्ट? कितने लोगों को पता है ये टेस्ट? <laughs> नहीं पता है, नहीं पता है। इसलिए दो साल का हुआ नहीं, हम उसके हाथ में पेंसिल पकड़ाने पर तुले हुए हैं। ये कला हुई। अभी दो साल का नहीं हुआ है और हम उसके हाथ में पेंसिल थमा देते हैं, और जो उसकी कल्पना में नहीं वो उसे निकलवाने की कोशिश करते हैं। जैसे ए, अच्छा अ भी नहीं, <laughs> ए, अब ए तो आंखों से भी नहीं दिखता है, दो साल के बच्चे को कहीं नहीं दिखता ए। और फिर ऐसा निकलवाने के लिए फोर्स, फिर जो वो देखता है, जो उसको फोर्स कराते हैं उनके, उनके फेशियल एक्सप्रेशन को बच्चा देखता है, किस तरह से ये निकलवाया जाता है। <laughs> है कि नहीं? ये कला हुई। तो कला ये हुई कि बच्चे का शारीरिक पक्ष पहचान पाए, बच्चे का मानसिक पक्ष पहचान पाए, और इस पहचान के साथ बच्चा कैसे बढ़ता है, कैसे ग्रहण करता है, ग्रहण करते समय क्या उसकी भी कुछ मौलिक खूबियां हैं, इन खूबियों को पहचान पाना और उसको रास्ता दे पाना। और यदि हम परिवार में बच्चों को रास्ता नहीं देते तो फिर रिजल्ट, बच्चा कुंठा से भरने लगता है। कुंठा समझते? कुंठा से भरने लगता है। फिर जो कुंठा से भरा हुआ बच्चा अनेक अनेक रिफ्लेक्शंस देता है, चिड़चिड़ा होना, एग्रेसिव होना, वस्तुओं को फेंकना, और एक जनरल स्टिग्मा आ गया कि ये बच्चा तो हमारे घर का बच्चा कैसा है, जिद्दी है। अब देखिए जिद की स्थिति किधर को है और जिद या जिद्दीपना कहां आरोपित हो रहा है।
जो सच्चाई नहीं होती उस पर जब हम थोपते हैं तब उसको कहेंगे आरोपित होना। तो जिद किसकी हुई? हमारी या बच्चे की? जिद किसकी है? जिद हमारी है। और हमने थोपा कहाँ? ये कला हुआ, ये जीने की कला हुई, ये नहीं हुई। जीने की कला का मतलब है अब तो छोटे हैं, बड़े हैं, हम्म, हम परिवार को अच्छे से चौखट में ले आएँगे। इस सप्ताह भर यही प्रयास करेंगे कि हम परिवार को हमारे विचारों के चौखट में ले आएँगे। अब विचारों की चौखट के लिए फिलहाल तीन पीढ़ी ध्यान में रखते हैं। तीन पीढ़ियों, तीन पीढ़ी का चित्र में हम बनाए रखते हैं। चित्र तो देखे होंगे कि नहीं? भले भले ही अभी हम जिए नहीं हैं, लेकिन चित्र तो है ही। तीन पीढ़ी मतलब कौन? हाँ चलो कम से कम नाम तो याद है। <laughs> नाम तो याद है, भले जिए ना हो। <laughs> दादा दादी, नाना नानी, माता पिता और सभी फिर उस रेंज के। देखिए फिर विजन खुलता है क्या? सभी उस रेंज में देखेंगे तो उसे हम कहते हैं समाज। तो हम परिवार को चौखट में ले आएँगे। तो फिर जीने की कला का मतलब है कि परिवार में एक दूसरे को जीने देते हुए जीना, ये कला है। परिवार में एक सदस्य दूसरे सदस्य को जीने देता है और जीता है। बढ़िया है कि नहीं? अब धीरे धीरे समझ में आया होगा कि यदि मैं परिवार के सदस्य को जीने देता हूँ या जीने देती हूँ, इसका मतलब है मुझको प्रत्येक परिवार सदस्य की कुछ ना कुछ खूबी दिखती है। खूबी दिखने का सरल मतलब क्या है? प्रत्येक परिवार सदस्य का अच्छाई हमको दिखता है, अंडरलाइन।
पॉजिटिव साइकोलॉजी पर चौखट परिवार। अभी इस अच्छाई को हमको समझना है, ठीक है। हमको रोज दस बजे तक सोने देती है मेरी माँ, ये अच्छा ही है क्या? इसकी थोड़ी गुणवत्ता भी चेक कर लेंगे। जैसे मैं <laughs> दस बजे तक सोना चाहता हूं और मेरी माँ दस बजे तक सोने देती है, बल्कि आठ बजे एक और बिस्तर ला करके और डाल देती है, और सो जाओ। <laughs> क्या करोगे उठ के? हम उठ के क्या कर रहे हैं? हम तो कुछ नहीं कर रहे, कम से कम तुम तो क्या करो, सोते रहो, आराम करो। ये अच्छा ही है कि माँ सुबह जल्दी उठा देती है, ये अच्छा ही है। भाई और बहनों, बहुत लेट हो रहा है हमको ये समझने में। पानी चला गया और फिर हमको याद आती है कि हमको उठाते थे, जगाते थे। थोड़ा बहुत पैसा कमाने से फुर्सत मिलने पर थोड़ा थोड़ा ऐसा आता है। पैसे कमाने की व्यस्तताओं में ये कुछ नहीं समझ में आता। तो जो एंगेजमेंट्स हैं हमारी, जो हमारा मन एंगेज है, उसमें वो कला पक्ष का अभाव होने से हमको ये खूबी समझ में नहीं आती। तो प्रत्येक परिवार सदस्य की अच्छाई को देख पाना, लगातार देख पाना, ये कला है। तो ऐसा जीने की कला, इसके लिए ज्ञानार्जन होना होगा। ऐसी कला को विकसित करने के लिए ज्ञानार्जन होना होगा। इस ज्ञानार्जन का नाम है विवेक और विज्ञान। तो जीने का विवेक पक्ष क्या है?
और जीने का विज्ञान पक्ष क्या है? विवेक का अभी हम अर्थ ये ले लेंगे कि सही गलत की फ्रेम, सही गलत को पहचानने की चौखट विकसित होना, ये विवेक है। आज भी हम चाहे जिस आयु के हों, आज प्रत्येक व्यक्ति का सही गलत का फ्रेम या तो बन चुका है या फिर बन रहा है। सोचने की जरूरत इसलिए है कि ये जो सही गलत की फ्रेम से जब हम तीन पीढ़ी के साथ काम करते हैं तो फिर उसमें एक सापेक्षता होती है। सापेक्षता का मतलब है जो मुझे सही लगता है वो मेरे पिताजी को गलत लग सकता है, जो पिताजी को सही लगता है वो मुझे गलत लगता है, जो मुझे सही लगता है वो हमारी संतान को गलत लगता है, जो संतान को सही लगता है वो मुझको गलत लगता है, जो पति को सही लगता है वो पत्नी को गलत लगता है, जो पत्नी को गलत लगता है वो मुझको सही लगता है। इस प्रकार से हमारे संबंधों में सही गलत की फ्रेम में तालमेल नहीं है, ये प्रॉब्लम हो सकती है। और फिर कुछ कुछ जगहों पर हम हार्ड हो जाते हैं। हार्ड समझते हैं? टफ हो जाते हैं, मतलब ऐसा ही है, ऐसा ही सही है, तो फिर सही को थोपना शुरू कर देते हैं। होता है क्या आप लोगों में ऐसा थोपना, सही को थोपना समझते हैं? हाँ हाँ हाँ, जबरदस्ती, यानी सही को थोपना शुरू कर देते। कनेक्ट कर रहे हैं ना सभी लोग? ये ये जब हम जीने की चौखट में पास आते हैं तो ही ये है, बात ही नहीं करना किसी से, ये जीने का मुद्दा ही नहीं है, तो ये सही गलत फिर कोई मतलब नहीं है, सब चर्चा बेकार है। और करीब करीब हम लोग उस जगह पर आ भी चुके होंगे, क्या पता, आठ दिन में पता लगेगा। तीन ही जगह पर हम लोग आ चुके हैं। देखिए आप लोगों की स्थिति हम लोग जांचते हैं, तीन जगह पर हम लोग लगभग आ चुके।
वो ये तीन जगहें हैं। पैसा ही सब कुछ है। आ गए क्या इस जगह पर? क्या अभी टाइम है? हम्म, इस जगह पर आ गए कि अभी टाइम है? तो अब बताइए, अब जब इस जगह पर आ गए तो फिर अब सही गलत की चर्चा का क्या फायदा? How much time it will take to reverse? Time लगता है अब इसको, अब इसको वापस करना बहुत समय लेगा। जबकि फैक्ट है, क्या ये सही है? पैसा ही सब कुछ है। इसको जांचना होगा। पर हम लोग आ चुके और धीरे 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 हम अपनी संतान को भी यही बता चुके होंगे। इसलिए कक्षा पांचवी का छात्र कहता है, बड़े होकर क्या करना है? बड़े होकर क्या करना है? वही करना है। क्या करना है? केवल और केवल क्या करना है? पैसा ही कमाना, बस। देखिए फिर अब इतनी चर्चा कैसे होगी? वो <laughs> एक साधारण चर्चा, वो आएगा आठ दिन की शिविर में। आप लोग जैसे तैसे आ गए, जबरदस्ती जो भी कहो, हम्म? जबरदस्ती, हाँ, या कुछ, कुछ लोग परेशान होके भी ढूंढते हैं कहीं मिल जाए, जबरदस्ती टाइप में आ गए, किसी ने धक्का मारा होगा, कुछ सोचा होगा, है कि नहीं? जेन्युइनली सही गलत क्या है, ये फ्रेम क्या है, ये विवेक क्या है, ऐसी भाषा ही नहीं है, ऐसे शब्द ही हमने सुने नहीं है, बाकी तो बात दूर है। कॉम्प्लेक्सिटी और बढ़ गई है जब इससे चल रहा है ना, जब इससे काम चल रहा है, फिर आदमी की जरूरत क्या है? पैसे से हमारा काम चल रहा है। तो भाई और बहनों, ये काम चलाऊ तरीका, इसको जीने की कला नहीं कहते, काम चलाऊ है। तो हम इस आठ दिनों में हम काम चलाऊ बातें नहीं करेंगे, इसलिए थोड़ा सुनने में थोड़ा हेवी हो सकता है, थोड़ी नींद भी आ सकती है <laughs> क्योंकि काम चलाऊ मसाला, व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी, ये सब, अरे Atmiya University कैसे हुए ना, उसमें तो व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी है, सब कुछ वही बता रहे।
तो इस जगह पर हम लोग आ चुके हैं। ये जितना गहरा है उतना रोग भी गहरा है, उतनी पीड़ा भी गहरी है। देखिए, दूसरा है, दूसरे इस जगह पर आ गए कि नहीं देखिए, सुविधा ही जीवन शैली है। आ गए इस जगह पर, सुविधा ही जीवन शैली है। अब Rajkot दिख रहा होगा ना, अब Rajkot दिख रहा होगा। सुविधा ही जीवन शैली है। तीन पीढ़ी को क्या चाहिए? हाँ, तीन पीढ़ी को क्या चाहिए? यही चाहिए, सुविधा ही चाहिए। तो फिर अगर सुविधा ही जीवन शैली है तो फिर उसमें विवेक का क्या मतलब? सुविधा ही भर दें। पर हमारा ऑब्जर्वेशन है इससे काम नहीं चल रहा है, है ना। शरीर को आराम जरूर मिल रहा है, जैसे एक सोफा यहाँ है, वहां कुर्सी है, वो थोड़ा हार्ड है, इधर बैठ के देखेंगे थोड़ा आराम लगेगा। अंतर इतना ही है, शरीर को आराम है पर मन, हम्म, क्या पता, जांचना होगा। <laughs> तो ये अब ये, ये जितना हमारे में घर कर गया उतना पुनर्विचार मुश्किल। और तीसरा, फिर Rajkot याद आएगा। <laughs> फिर तीसरा, इंद्रियों में ही सारा सुख है। सुख शब्द यदि कभी सुना होगा तो फिर ये कहाँ है? इंद्रिय, इंद्रिय समझते हैं, बॉडी है ना। इसलिए जब इंद्रियों में सारा सुख है तो इंद्रियों के लिए वैरायटी है और क्वांटिटी है, वैरायटी और क्वांटिटी।
इस जगह पर पहुँच गए होंगे। एक इंटरेस्टिंग वाक्य है इस जगह का, बहुत आपको मिल जाएँगे। मतलब हम कैसे, हमारा ही रिफ्लेक्शन है। एक जगह स्टेशन पर खड़ा था और वो गाड़ी आ रही थी, अब प्लेटफॉर्म में बहुत सारे लोगों का जाना आना होता है, मुझे भी जाना था। तो वो गाड़ी आ गई, गाड़ी ठसाठस थी, चढ़ने वाले भी ठसाठस थे। एक बड़ी बड़ी सी टीम थी, फैमिली के लोग नहीं जाते। अब गाड़ी उधर स्टेशन में एंट्री कर रही है और उधर वो फैमिली को ना कोई कोल्ड ड्रिंक पिला रहा था, वो जो कप में है ना, तो फैमिली वाले इकट्ठा खरीदते हैं, ऐसे कप में डाल डाल के दे। <laughs> वो गाड़ी प्लेटफॉर्म में आ गई, उनका डिब्बा सामने आ गया, लेकिन उतने में जल्दी जल्दी में भी वो पीना ही है। <laughs> वो पिए बिना वो माने नहीं, पिए, पी करके वो वही फेंका, वो, वो और रेलवे के सफाई कर्मचारी उठाएँगे। तो मुझे लगा गाड़ी में जाना भी है, लेकिन वो ठंडा छोड़ना भी नहीं है। मेरे माताजी पिताजी, एक और उदाहरण, थोड़ा सा ऐसा मसाला होने से दोपहर का टाइम है, नींद कम आएगा, फिर हम धीरे धीरे आगे बढ़ेंगे। है ना, साइकोलॉजी के स्टूडेंट थोड़ा थोड़ा ऐसा भी कला चाहिए। तो दस साल पहले की बात है, हमारे माताजी पिताजी की इच्छा हो गई चार धाम चलना है। अब कौन जा सकता है साथ, वही जो बिजी नहीं है वो जा सकता है भाई। <laughs> तो मैं वो यात्रा कंपनी थी, सब महाराष्ट्रियन लोग थे। तो मैं एक एक करके फिर धीरे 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 उसकी परतें खुलती हैं। पहले तो लगा चार धाम, बद्रीनाथ केदारनाथ, गए हैं क्या कोई लोग? कौन कौन गया है बद्रीनाथ केदारनाथ? वो तो बहुत कम लोग गए, मुश्किल है देखना। अच्छा गए हैं बद्रीनाथ केदारनाथ, बच के आ गए ना? <laughs> अरे बहुत टफ है, ठंडी और वो हाइट्स पे जाना, चल नहीं सकते, फिर उसमें वो आदमी पीठ पे ले जाता है, बड़ा ही एक तरह से अपने को देखा नहीं जाता। एक आदमी पीठ पे लाता हो जा चले जाते, फिर खच्चर रहते, नीचे देखने देख गया तो चक्कर आ गई तो गिर गया, वही यात्रा पूरी हो गई। <laughs> तो बद्रीनाथ पर पहुँच गए।
है ना? तो अब फिर परत खुली वो यात्रा कंपनी की। रात का भोजन था तो यात्रा कंपनी का आदमी पूछने आया, क्या बनाना है? तो सब अपने महाराष्ट्रियन चाचा चाची नाना नानी सब, कल ये बना था आज ये बनाओ। गए कहाँ है? बद्रीनाथ गए चार धाम में, और सबसे पवित्र माना जाता है ना। और चर्चा क्या चीज की हो रही है? अच्छा, मुझे भी आश्चर्य हो गया कि बद्रीनाथ में और जो महाराष्ट्रियन डिश ये कहाँ से मिल गया। पता लगा कि यात्रा कंपनी ने एक साथ में खानसामा भी लेके रखा है, वो विशेष महाराष्ट्रियन फूड खाएगा। ये है इंद्रियों में ही सारा सुख है। मतलब दस दिन भी उस यात्रा में बिना हम हमारी रुचि के बिना कोई फूड से सरवाइव ही नहीं कर सकेंगे। ऐसा है कि नहीं? और कितना खचाखच भर गया है देखिए। ऐसा हम लोगों का मानसिक स्थिति। अब इसमें सही गलत का कैसे चर्चा होगा, थोड़ा सा सोचने का बात है। इसमें सही गलत कैसे होगा? तो यदि ये तीन मुद्दे गहराते गए हैं तो उसमें दो चीजें होती हैं, या तो हम झेलते हैं, या तो झेलना होता है, या फिर झिलाना होता है। <laughs> जब तक शरीर थोड़ा तैयार है, हम कुछ कर सकते हैं, खिसे में पैसा है, तब तक झिलाते हैं। धीरे धीरे पैसा भले ही रहे, लेकिन फिर शरीर हिलता नहीं, तब क्या करते? फिर अपनी रुचियों के लिए दूसरों को झिलाते रहते। तो पाकशाला है कि संघर्षशाला है? रोज एवरी डे पाकशाला है या संघर्षशाला है? है कि नहीं? धीरे धीरे समझ में आ रहा है ये सब संघर्षशाला है। क्योंकि घर में मान लो तीन पीढ़ी रहती है, तो तीन पीढ़ी के दस लोगों की दस रुचियां हैं। दस लोगों की दस रुचियां पुराने के लिए परिवार है, ये सोचने का मुद्दा।
है कि नहीं? तो अब उसका चेक है कला। अब इसमें कला पक्ष क्या है? क्या चीज कला होगी इंद्रियों में? तो इस कला को हम कहते हैं पोषण। इंद्रियाँ हैं तो इंद्रियों का क्या होना होगा? क्या होना होगा? पोषण होना होगा। अब जहाँ पोषण हमें स्पष्ट हो गया तो फिर पोषण की कला है, है कि नहीं? और कितना अपॉर्चुनिटी है देखिए, तीन पीढ़ी है, यानी क्रिएटिविटी, इसमें सृजनात्मकता देखते हैं कि तीन पीढ़ी के तीन सदस्यों की शरीर की स्थिति भिन्न भिन्न है। और यदि हमें ये जीने की कला अवगत है तो हम तीन पीढ़ी के लिए, तीन पीढ़ी के भिन्न भिन्न शरीरों के लिए हम क्या कर सकते हैं? एक पोषण की योजना बना सकते हैं। तो ये बताएँ, अभी जितने लोग यहाँ बैठे हैं, कितने लोग ऐसा सोचते हैं कि हमारा शरीर सुपोषित है या कुपोषित है? ये सोचने का मुद्दा हो गया। यहाँ से विवेक पक्ष समझ में आता है, यानी सही गलत समझ में आता है। कितनों को लगता है कि हमारा शरीर सुपोषित है? हम्म, और कितनों को लगता है कि हमारा शरीर कुपोषित है? है कि नहीं? अब ये सुपोषण और कुपोषण का इंडिकेटर है, उसका एक सूचक है, इंडिकेटर है। इसको हम पहचानते हैं शरीर के स्वास्थ्य से। अब समझ में आएगा शरीर का स्वास्थ्य। यदि हमारा शरीर स्वस्थ है तो ये सुपोषित हुआ, यानी वो पोषण से है। और यदि हमारा शरीर अस्वस्थ है तो हम क्या कहेंगे, ये शरीर कैसा है? खाना तो खा रहे, पेट भर खा रहे, वैरायटी भी खा रहे, क्वांटिटी भी खा रहे, लेकिन उसमें जो पोषण होना है, ये पोषण नहीं होने से हमारा शरीर बार-बार बीमार होता है। और आज हमारी सबसे बड़ी चिंता कौन सी है? बीमारी।
तो यदि हमारे परिवार के सदस्यों का शरीर बीमार रहता है तो फिर ये हमारी जीने की कला हुई, ये क्या हो गया? और यदि हम शरीर के अंग अवयवों को समझते हैं, उसके तालमेल को समझते हैं, उसकी तासीर को समझते हैं, इस शरीर का हम मौलिक स्थिति समझते हैं, ये कहां से है ये शरीर, ये समझते हैं कहां से है ये शरीर। हम्म, और थोड़ा सरल नाम, ये शरीर कहां से है बोलिए? वेरी गुड, नेचर से है। सही है कि नहीं? तो यदि ये नेचर से है और नेचुरल लॉ हम समझते हैं, उस स्थिति में हमको स्वास्थ्य की कॉन्सेप्ट समझ में आती है। स्वास्थ्य की कॉन्सेप्ट समझ में आती है तो हमें क्या समझ में आता है? पोषण समझ में आता है। उस स्थिति में हम वाकई में परिवार में जिसे हम किचन कहते हैं उसको हम पाकशाला में बदल सकते हैं। Now this is शाला, ये पाकशाला है। ये कितना एंजॉयबल काम है जब इसको हम शाला के रूप में समझते हैं। ये सुखद है। और आज किचन तनाव है या स्वभाव है? <laughs> किचन क्या है आज, तनाव या स्वभाव? चुप है अपन लोग, जांचिए। और ये तनाव तब है जब हम इन मुद्दों पर आ गए, है ना। शरीर का पोषण होना, इसको कोई भी परिवार सदस्य विरोध कर नहीं सकेगा, लेकिन एक दूसरे की पसंद नापसंद में मात्र क्या होने लगेगा, आपस में क्या होगा? झगड़ा ही है, झगड़ा ही है, और मामूली झगड़ा नहीं, फिर वो परिवार का विभाजन वाला झगड़ा है जिसको हम डिवोर्स कहते हैं। हो रहा है कि नहीं हो रहा है?
समझदारी के मुद्दे पर डिवोर्स नहीं है। यदि डिवोर्स की समस्या बढ़ रही है तो इन मुद्दों पर, यही जगहों पर हम लोग बिना सोचे समझे, बिना जांचे हम लोग आ गए और जिद्दी बन गए और आपस में संघर्ष करने लग गए। इसलिए डिवोर्स है और ये तीन पीढ़ी एक दूसरे से क्या होने लगी? अलग होने लगी, अलगाव हो गया। तो जीने की कला का मतलब है विवेक पक्ष को समझ पाना। विवेक पक्ष का अभी हम अर्थ लेंगे सही गलत की चौखट पहचान पाना। अब जब सही गलत की चौखट हमें पहचाननी है तो फिर हमें अस्तित्व मूलक होना होगा। अस्तित्व मूलक का मतलब है, अस्तित्व का मतलब है जो होता है, जो है, जो एग्जिस्ट करता है, वो अस्तित्व मूलक है। बढ़िया, समझ में आ रहा है? तो जो एग्जिस्ट करता है वहाँ हमें आना होगा और मानव केंद्रित होना होगा और उसका होना होगा चिंतन। अभी हम शरीर के बारे में चिंता करते हैं या चिंतन करते हैं, ये जांचने का मुद्दा है। अभी हमारे शरीर के बारे में हमें चिंता होता है या चिंतन होता है? सूत्र है, चिंता है तो चिंतन नहीं, चिंतन है तो चिंता नहीं। हमारे शरीर को जब हम एग्जिस्टेंशियल रियलिटी यानी अस्तित्व में पहचानते हैं शरीर को, तो फिर चिंतन होगा। और यदि हम अपनी कल्पनाओं से शरीर को देखते हैं तो फिर चिंताएँ होंगी। शायद हम अपनी कल्पनाओं से यह पकड़ लिया कि इंद्रियों में ही सारा सुख है, ये कल्पनाओं से हमने पकड़ लिया।
तो यही शरीर, इसे हम जब हम अस्तित्व मूलक मानव केंद्रित चिंतन इस सोर्स से पहचानते हैं तो फिर सही गलत की यूनिवर्सैलिटी होती है। समझ में आता है यूनिवर्सैलिटी? उसकी सार्वभौमिकता समझ में आती है। एक उदाहरण है ना, एक उदाहरण। अभी हम शरीर की ही बात कर रहे हैं, तो ये जो हमारा शरीर है, इस शरीर में ऊर्जा कैसे बनती है? ऊर्जा तो समझ में आती है हमको, ये ऊर्जा कैसे बनती है? हाँ बोलिए, शरीर में ऊर्जा कैसे आती है? बढ़िया, खाने से। उसको हम कहेंगे आहार। आहार से ऊर्जा आती है। अब देखिए, है ना, विवेक, आहार पर अब हम चर्चा कर रहे हैं सार्वभौमिक। क्या हम सभी लोग आहार पर सार्वभौमिक हैं या अलग-अलग हैं? देखिए, अलग-अलग कैसे हैं? आहार पर अलग-अलग कैसे हो गए? हम्म, देखिए, है ना, दो मुख्य भाग है अभी हमें हमारे में। अगर हम सार्वभौमिक देखें तो कुछ लोग कौन सा आहार को मानते हैं, है ना, शाकाहार को, और कुछ लोग मांसाहार को मानते हैं। देखिए, और अभी हमारी पुस्तकें देखिए, अभी हम शिक्षा संस्थानों में हैं। आहार कब इंट्रोड्यूस होता है? कक्षा कौन सी, कौन सी कक्षा में आहार इंट्रोड्यूस होता है, है कि नहीं? फिर वो आहार का चित्र भी आता है, क्या क्या आता है उसमें? हाँ बढ़िया, ये तो बढ़िया लगता है, विटामिन, प्रोटीन, है ना, हमें पता नहीं, लेकिन ई डी बी एस सुनते अपने को लग रहा है अपना बच्चा तो पढ़ रहा है, मम्मी विटामिन नहीं है, विटामिन, हाँ बेटा जी सही है, हमको कहाँ पता है विटामिन, ओके वहाँ तक तो ठीक है। फिर आगे चित्र आया, हाँ डाइट चार्ट का क्या क्या लिखा रहता उसमें? हाँ हाँ <laughs> वो तो चल जाएगा। एक दूध दिखाएंगे, दूध के साथ क्या दिखाएंगे? हाँ हाँ रोटी भी दिखाएंगे, फिर क्या दिखाएंगे? हाँ अंडा आएगा, अब उसी के बगल में अंडा आएगा, उसी के बगल में दो टांगे भी आएंगी, <laughs> और पूरा एक साथ बताया जाएगा। अब अब हमारे घर में मान लो हम दूध वाले हैं, शाकाहारी है, अब बच्चा उस पर बराबर उंगली दिखेगा, मम्मी ये क्यों नहीं, ये क्यों नहीं, फिर छी ये नहीं खाते, ऐसे से होगा। यहां से सही गलत की चौखट बननी शुरू होती है, यहां से कंफ्यूजन भी पनपते हैं, और आज तो सारा मिक्स है। शाकाहार हम क्यों करते हैं, इसका कोई विवेकपूर्ण विज्ञान सम्मत उत्तर हम माता पिताओं के पास नहीं है। हम मांसाहार क्यों करते हैं, इसका भी विवेक सम्मत और विज्ञान, इससे भी कोई उत्तर नहीं है। तो शाकाहार भी चल रहा है और क्या चल रहा है, मांसाहार भी चल रहा है। जब हमारे आहार में ही हम लोग डिवाइडेड हैं तो फिर ये जो विवेक पक्ष हम सही गलत की चौखट तैयार करने की सोच रहे हैं, ये कितना दूर है? ऐसा है कि नहीं? अब हम शरीर को देखते हैं, मानव शरीर की बनावट। अब इसके लिए कोई तर्क तैयार करने होंगे एग्जिस्टेंशियल रियलिटी के साथ। अस्तित्व में मानव का शरीर कैसा है, हमने मांसाहार कहां से पकड़ा, हमारे अलावा मांसाहार कौन करता है? हम्म? हमारे अलावा मांसाहार कौन करता है? मानव के अलावा? <laughs> बढ़िया बढ़िया। हाँ, मानव के अलावा मांसाहार कौन करता है? हाँ, प्राणी करते हैं। प्राणियों का शरीर कैसा है? मांसाहार करने वालों का शरीर, हाँ, दांत बड़े होते हैं, नाखून बड़े, नाखून दिया हुआ है पकड़ने को, है कि नहीं? और हमारे में हमारा शरीर, ये एक सरल सरल अस्तित्व में ऐसी व्यवस्था है कि मानव के शरीर का जो बनावट है उस बनावट में मांसाहार के कोई एविडेंस नहीं मिलते। इसलिए मानव शरीर के लिए मांसाहार अनुकूल नहीं है, ऐसा एक तर्क बनता है।
आगे हम और कोशिश करेंगे समझने की। ये तो बहुत ही स्थूल आंखों में आता है कि हमारा दांत जो मांसाहार करता है पशु, उसका दांत, हमारी आंतें जो मांसाहार करता है पशु, उसकी आंतें, इनमें तो एक विजिबल डिफरेंस है। तो हम लॉजिकली इस जगह तक आ सकते हैं कि शाकाहार मानव शरीर के अनुकूल है, यहां तक हम लॉजिकली पहुंच सकते हैं। इसमें और क्या है इसको हम कुछ समय बाद समझेंगे। तो हाँ,
सर, आप इंद्रियों की क्या व्याख्या करते हैं?
इंद्रियों की व्याख्या,
हाँ,
इच्छा के अनुरूप काम करने वाले अंग अवयव, ये इंद्रिय है।
हम पांच इंद्रियों की इसमें कर सकते हैं।
हाँ, कर सकते।
अगर आप हमारी कोई एक इंद्रिय नहीं चल रही तो उसके बिना हम सुख प्राप्ति कैसे करेंगे?
हाँ, बढ़िया, बहुत अच्छा है। एक, एक इंद्रिया नहीं चल रही तो सुख प्राप्ति कैसे करते हैं? हम्म, बहुत अच्छा है, समझने की कोशिश करते, उत्तर भी हो सकता है। तो सुख समझ है,
अनुभूति नहीं है सर,
अनुभूति है, पर ये इंद्रियातीत अनुभूति है। एक होता है इंद्रिय अनुभूति, एक होता है इंद्रियातीत अनुभूति।
वो क्या होता है सर? इंद्रियातीत अनुभूति।
वही तो चल रहा है चर्चा। पर जो हम इंद्रियों पर आधारित अनुभूतियों की हम अभी तक हम सुख को समझे, इंद्रियातीत अनुभूति की तरफ शायद हमारा अभी ध्यान गया नहीं, वही समझने की कोशिश कर रहे हैं।
ओके सर, एक और क्वेश्चन है।
हम्म,
अ, पैसा ही सब कुछ है तो पैसे के बिना आजकल क्या है?
हम्म। <laughs> सही बात है, ठीक बात है। बैठो बैठो, कुछ कोशिश करते हैं, कुछ कोशिश करते हैं। <laughs> कहाँ पढ़ते हैं? हाँ,
साइकोलॉजी डिपार्टमेंट, सौराष्ट्र यूनिवर्सिटी।
अरे वाह, बढ़िया, ओके, ठीक है, तब तो फिर थोड़ा सा प्रयास कर सकते हैं। अभी दो तीन बिंदु पर बात करेंगे, हाँ, फिर इसको जांचिए और सातों दिन प्रयास करते।
तो अभी हम संबंध पर बात करते हैं। हम्म देखो, प्रश्न पूछ करके फिर ध्यान भी देना होगा उत्तर पर। संबंध पैसे से मिलता है? नहीं मिलता ना? संबंध पैसे से मिलता है? नहीं मिलता। तो पैसे के बिना पहली चीज संबंध, ये पैसे से नहीं होते, ठीक है। दूसरा, संबंधों में सम्मान भी होता है।
सर, अगर हमारे पास पैसा नहीं है तो सम्मान कैसे मिलेगा?
हम्म। हम्म।
નાણા વગરનો ના થયો ને નાણે નાથા લાલ.
<laughs> ठीक है, प्रयास ही करते हैं इसको, है ना, समझने का। बहुत अच्छा है। आप अभी ऐसा ही सोचना होगा तभी क्लियर होता है। जैसे कोशिश करते अपन, सम्मान हमको चाहिए कि नहीं, है कि नहीं? सम्मान हमको चाहिए। अब इस चौखट में आते हैं, ये चौखट यदि छूटी तो फिर बेटा ये उत्तर बहुत मुश्किल, फिर ये बहस ही होती है इसमें, फिर इसमें चर्चा नहीं होती। चर्चा या संवाद ये होने के लिए, ये होने के लिए या इसको समझने के लिए हमें परिवार की चौखट समझनी होगी, वहाँ ये क्लियर होता है। परिवार की चौखट यदि हमारी छूट गई तो फिर आपका प्रश्न फिर अनुत्तरित रहेगा, या फिर कोशिश करेंगे तो वो बहस में बदल जाता है। क्यों? अभी जो आपने पूछा कि अभी तो आप पढ़ रही हो कि नहीं, अभी आप पढ़ाई कर रहे हैं, है ना?
हाँ सर।
तो पढ़ाई कर रहे हैं तो स्वाभाविक है आपके पास पैसा तो नहीं है, विद्यार्थी के पास कहाँ से पैसा आया? नहीं होता है कि नहीं? और अगर विद्यार्थी के पास पैसा दिखने लगेगा, फिर वो सस्पिशन है बेटा, फिर वो एक रहस्य शंका बनाता है कि ये तो अभी पढ़ रहे हैं, इनके पास पैसे कहाँ से आए? ऐसा होता है कि नहीं? यदि विद्यार्थी के पास पैसा आता है तो फिर ऐसा विद्यार्थी कहीं काम कर रहा होगा, ऐसे आएगा। कहीं काम कर रहा होगा तो उसके पास पैसा आ रहा होगा, ये बनता है। अभी विद्यार्थी है, अभी अभी हमारे यहाँ ऐसी कॉन्सेप्ट अभी नहीं आई है कि विद्यार्थी काम भी करे, अभी ऐसा कॉन्सेप्ट नहीं है शायद। अभी हमारे यहाँ कैसा कॉन्सेप्ट है, विद्यार्थी है तो वो क्या करे, वो पढ़ाई करे, उसको पैसों की चिंता करने की जरूरत नहीं है। तो अभी एक सिचुएशन अभी ऐसी है, अभी आप जिंदगी में गुजर ही रहे हो इस सिचुएशन से, फिर आपका सम्मान होता है कि नहीं घर में? होता है कि नहीं होता है?
होता है सर, लेकिन वो तो परिवार की बात है ना।
बस अभी वही, अभी वहीं तक, अभी वहीं तक। ये ये यदि समझ लिया, बाहर तो आसान है बेटा, परिवार में ही यदि सम्मान नहीं है, बाहर पैसा दिखा करके क्या कर लोगे?
ठीक है सर।
ये, ये समझ में आया कि नहीं? तो अभी हम विद्यार्थी हैं, आपसे और छोटे लीजिए, उसके पास तो कुछ भी नहीं है, चलो आप तो कुछ छूते हो। एक बेबी जो गोद में है अभी, उसका सम्मान होता है कि नहीं? छोटा बेबी है, उसका इंसल्ट करके देखो खाना खाता है क्या? नहीं खाता। तो सम्मान हमारी हर पल हर क्षण मुद्दा है। और जिसे आप पैसा कह रहे हो उसको हम साधन कहते, उसका नाम साधन है, है कि नहीं? साधन की चर्चा बाद में करते, पहले हम सम्मान को समझने की कोशिश करते। तो अब ये बताइए, विद्यार्थी का सम्मान कैसे?
वो अच्छे मार्क्स लाता है, अच्छे नंबर लाता है।
हाँ, अब थोड़ा थोड़ा क्वालिफायर करते इसमें। ओके, वेरी गुड। इसका मतलब है वो पढ़ाई करता है, वो उसका सम्मान है, है कि नहीं? एक बोली भाषा में अपन बात करें, पढ़ाई छोड़ करके आवारागर्दी करता है तो क्या होगा?
हम्म, पढ़ाई छोड़ करके आवारागर्दी करता है, फिर उसके लक्षण ठीक नहीं दिखते ना, फिर लक्षण से हट गया, यानी विद्यार्थी के लक्षण से हट गया तो उसका असम्मान होगा। तो हम विद्यार्थी हैं, हम विद्यार्थी के लक्षण सहित रहते हैं, हमारा सम्मान यथावत है। उसके बाद पढ़ाई के बाद हम कुछ उपयोगी बनते हैं, है कि नहीं? हम कुछ उपयोगी बनते हैं, मतलब क्या है? ये, ये जो, ये जो परिवार है, इस परिवार को हम ये कहेंगे कि ये परिवार एक व्यवस्था है। इस व्यवस्था में पढ़ाई के बाद हम भाग लेते हैं। भाग समझते हैं? हम एक रोल करते हैं, हम एक पार्ट निभाते हैं। पार्ट कह रहा हूं, हम एक भाग लेते हैं तो हमारा सम्मान है। बढ़िया। और ये, ये जिसे पैसा कह रहे हैं, इस पैसे का अर्थ यही हुआ कि पैसे से हम कुछ वस्तु खरीदते हैं, इतना ही है। आज भी यही देखिए, हमारे घर में हम कुछ वस्तुएँ लाते हैं तो हम पैसा दे करके वस्तु खरीद करके लाते हैं, इतना ही है ना। तो फिर अपन पैसे को कहाँ ले गए? और इतना घर बड़ा है कि पूरा संसार उसमें भर जाएगा? नहीं ना। उसको कहते हैं, उसको कहेंगे, इसी पैसे को अगर हम और समझना चाहेंगे, उसको कहेंगे कुछ हमारी आवश्यकताएँ हैं, कुछ हमारी आवश्यकताएँ हैं, उन आवश्यकताओं की हम पूर्ति करते, उसके लिए पैसे हैं। अभी इतना तो सोचने का मुद्दा, सम्मान का मुद्दा तब बनता है जब हम इन आवश्यकताओं को पहचानते नहीं हैं।
जब हमारे में साइकोलॉजी के स्टूडेंट हो, जब हमारे में ये लगता है कि कितनी भी आवश्यकताएं ये कम ही लग रही हैं, जब ये कमी वाली साइकोलॉजी आ गई तो फिर उसको भरने के लिए हमको और कुछ नहीं सूझता है, तब फिर हम पैसा और पैसा यही करने लगते हैं। कुछ समझ में आता है?
सर एक बार फिर से वो साइकोलॉजी वाला जो कमी वाली साइकोलॉजी।
फिर से साइकोलॉजी वाला मुद्दा है, कमी की साइकोलॉजी, ये कमी की साइकोलॉजी। एडवर्टाइजमेंट देखें, एडवर्टाइजमेंट देखते हो कि नहीं, है कि नहीं?
जी सर।
अभी देखिए, आप ही एक स्टूडेंट हो, आप माइन्यूटली ऑब्जर्व करिए कि जितना अभी आपके पास ये मोबाइल, मोबाइल है कि नहीं?
जी सर।
देखो थोड़ा बहुत चर्चा कर सकते हैं ना, आ, आपका अनुमति है कि नहीं? कौन सा मोबाइल का सेट है आपके पास अभी?
टेक्नो।
टेक्नो। अभी कौन सा लेटेस्ट निकला है?
पता नहीं सर।
पता है बेटा, सारी दुनिया को पता है बेटा, आपको कैसे पता नहीं?
सर मोबाइल का ऐसा होता है कि जो आज निकला है वो कल पुराना भी हो जाता है।
हाँ बस ये देखो, ये कमी की साइकोलॉजी। अभी, अभी अपना पता है वो टेक्नो से काम चल रहा है कि नहीं, है कि नहीं?
जी सर।
अब फिर वो आई फिफ्टीन आया है नया, नहीं होगा तो बता देता हूँ। वो आई फिफ्टीन, वो क्रिकेट की मैच चल रही है अभी, सब लोग पता नहीं कैसे बैठ गए यहाँ, तो क्रिकेट की मैच चल रही है, उसमें वो आई फिफ्टीन, आई फिफ्टीन आ रहा है। तो एक आध घर का ऐसे नवी दसवीं का लड़का कह रहा है, पापा जी प्लीज एक बार देखिए तो इस मोबाइल को, ये देखो, मतलब जो हाथ में छुटकू है उसमें कुछ कमी है। <laughs> और उसकी भर्ती करने के लिए क्या लेना होगा? वो आई फिफ्टीन लेना होगा। कई सारे लोगों का डिजाइन बन गया होगा, आई फिफ्टीन लेना है, लेकिन क्या करे, अभी क्या नहीं है बेटा जी, उतने पैसे नहीं है। पिताजी तत्काल रिप्लाई करते, अच्छा बेटा जी आई फिफ्टीन कितने का है? पिताजी डेढ़ लाख रुपए का। बेटा डेढ़ लाख रुपए कहां से आएगा अपने पास? हो गया कमी। और बच्चे को भी लगता है मैं अपने पापा को खुश करना चाहती हूं, तो कैसे खुश किया जाए? उनके कांपते हाथों को आई फिफ्टीन लाया जाए। <laughs> कांपते हाथों की सेवा की जाए या कांपते हाथों को आई फिफ्टीन दिया जाए। इसमें, इसमें संतान कंफ्यूज्ड है। यह है कमी की साइकोलॉजी। यानी जो भी हमारे पास अभी जैसे सिंपल कपड़ा, जो भी हम कपड़े पहनते हैं, और फिर जो एडवर्टाइजमेंट आता है कि ये कपड़ा बताता है ये ज्यादा वाला है, या उससे कुछ प्रतिष्ठा मान सम्मान बढ़ता है, कपड़ा, कपड़े की गुणवत्ता, उसका हमारे स्किन के साथ का संबंध, ये हमारे शरीर को कितना पोषण देता है, क्या करता है, ये सारे मुद्दे गौण हैं। परंतु फलाना फलाना कपड़ा पहनने से हम कुछ एक प्रकार से दिखते हैं, उसका नाम है दिखावा। जहां दिखावे की मानसिकता आ गई, वहां वो कमी वाली साइकोलॉजी चालू हो गई। फिर कितना भी आए हमको कम ही लगता है। वहां पर हमको हमारी आवश्यकताओं की सीमा, सीमा समझते वो फिर समझ में नहीं आती, लगता है आवश्यकताएं असीम हैं, इसकी कोई सीमा ही नहीं है। इस साइकोलॉजी में हम लोग उतर गए, फिर सब कमी ही लगने लगा। कुछ समझ में आया साइकोलॉजिकल एंगल?
जी सर।
<laughs> ओके, तो चर्चा हमारी चल रही थी, उसको मैं पूरा कर दूं कि ये जो भाग लेते हैं फिर परिवार की व्यवस्था में, उस भाग या भागीदारी को समझना होता है। और उस भागीदारी के लिए, परिवार की व्यवस्था में भागीदारी के लिए हमें चाहिए होती है समझ या समझदारी। समझदारी से भागीदारी बनती है। परिवार की समझ के बिना यदि हम भागीदारी करते हैं, वो भागीदारी बनती नहीं है। <coughs> एक अच्छा सूत्र है, ये कैसे नहीं बनती, <coughs> इसको चेक करते हैं। जब हम समझदार होते हैं तो हम ईमानदार होते हैं। जैसे उदाहरण के लिए, अभी का उदाहरण, जैसे हमको शरीर के बारे में समझदारी बनी कि ये जो शरीर है ये स्वस्थ रहना है, और स्वस्थ रहने के लिए क्या चाहिए शरीर को? पोषण चाहिए। अंडरलाइन, ये क्या हुई शरीर के बारे में, ये क्या हुई? समझदारी हुई। अब, अब जब ये उसका चेक क्या है कि अब जब भी हम आहार करते हैं उस समय जो समझा हुआ चीज है उसके प्रति हम क्या रहते हैं? ईमानदार रहते हैं। और के शरीर की बात नहीं कर रहा हूं, हम अपने ही शरीर की बात कर रहे हैं।
हम स्वयं के शरीर के प्रति ईमानदार होते हैं। फिर हम जिस भी द्रव्य से शरीर का शोषण होता हो, उसके बारे में हमारा स्वयं अनिच्छा होने लगती है, यानी टेम्पटेशन नहीं होता। कुछ एक्सट्रीम एग्जाम्पल कोट करते हैं, उससे थोड़ा बहुत आइडिया लगता है। एक्सट्रीम एग्जाम्पल इसलिए क्योंकि आज गली गली जर्रे जर्रे पर ये एक्सट्रीम चीजें दिख रही हैं। पहली एक्सट्रीम चीज साधारण से लेते हैं, एक्सट्रीम गुटखा या वो पाउच या तमाकू, है कि नहीं इसका प्रचलन? जगह जगह पर वो पान की टपरियां हैं कि नहीं, और वो घोटते हैं कि नहीं उसको? मावा, हाँ ये देखो याद भी है मावा, देखो मतलब कला देखो उसकी कला है ना। तो वो पाउच, उसमें वो डालना, उसका भाव भंगिमा जैसे एक अमृत द्रव्य खिला रहा हो ऐसे करता है। <laughs> बड़ा संसार का उपकार कर रहा है, और बाकी भी टकटकी लगा करके उसको देखते हो, तो कैसे बनाता है। फिर उसको एक दांते वाली एक मशीन लाया, उसके ऊपर घिसता रहता घंटों, अमृत। मैं गांव में भी काम कर चुका है ना। सर्वाधिक बजट ये जो नशे वाली द्रव्य हैं, 18 लाख रुपए का एक गांव में सर्वे आया था। ईयरली वहां के लोग तमाकू, गुटखा आदि में साल का 18 लाख रुपए व्यय करते हैं। अब अगर हम कहें कि पैसे नहीं है तो इसका ये डेटा एनालिसिस ये बताता है। गुटखा है ना, अब समझ में आ गया कि ये गुटखा शरीर का पोषण करता है कि शोषण करता है। अब ईमानदारी देखिए, जब ये गुटखा हमारे शरीर का शोषण करता है तो जब कभी भी गुटखा आएगा सामने तो क्या काम करने लगेगा अपना? ईमानदारी काम करती है। फिर एक महाद्रव्य पहचान ही लिए होंगे गुटखे से आगे, दारू, हाँ, पर बगल में जाके ले भी आते, ये भी है, ले भी आते कि नहीं ले आते, सब लोग जाते, घूमने जा रहे, घूमने जा रहे मतलब समझ लेना है, हाँ सब डेटा है अपने पास।
<clears throat> क्योंकि पार्टी मतलब वही है। बहुत ही मैं हाई एंड बता रहा हूं आपको। तो जब भी दारू दिखी, <coughs> ईमानदारी यदि समझ गए होंगे तो, अन्यथा चलता है एक दिन ले लेना, क्या फर्क पड़ता है, मजा कर लो, वो भी एक दर्शन है। जिंदगी ना मिलेगी, हाँ तो क्या करो फिर, जो भी जिंदगी ना मिलेगी, कैसे कैसे तो सिनेमा है ना ये, और बड़ा हिट सिनेमा ऐसे सुनता हूं, जिंदगी ना मिलेगी दोबारा, सही बात है। फिर उसके तमाम अब फाइनर फाइनर थ्रेड्स पर अपन चले आते, जैसे गेहूं, अब साधारण साधारण लोगों की बात करते, गेहूं, कौन सा गेहूं पोषक होगा, रासायनिक या बिना रासायनिक, सोचना होगा, राइट। तब अपने को समझ में आ गया, तब समझ में आ गया कि जो भी, जो भी हम शाकाहार ग्रहण करते हैं उसका जो सोर्स है, उस सोर्स के प्रति हमको समझ होना, तो फिर उसके प्रति एक ईमानदारी आती है। और जब ईमानदार होते हैं तो एक बढ़िया मुद्दा खुलता है, उसका नाम है जिम्मेदार होना। ये हम सब लोगों का दर्द है। <clears throat> विशेष करके तीन पीढ़ी का परिवार, इस परिवार में व्यवस्था, इस और इस व्यवस्था में भागीदारी, और इस भागीदारी का निर्वाह करते समय ये हमारे दर्द के मुद्दे हैं कि रिस्पॉन्सिबल कौन, ये तय नहीं होने से ब्लेमिंग ईच अदर, एक दूसरे पर दोषारोपण है। यहां रुकते हैं और चाय लेना है, चाय का ब्रेक, ब्रेक के बाद वापस। नमस्कार, थैंक यू। पंद्रह मिनट का ब्रेक है। थैंक यू जी, धन्यवाद, धन्यवाद।
હલો, ચા આપણે સવારે જ્યાં લીધી હતી ત્યાં પાછળની સાઈડે જ રાખેલી છે અને પંદર મિનિટનો બ્રેક છે એટલે ફટાફટ લઈને.
प्रक्रियाओं पर भी ध्यान दे रहे हैं और हम कोशिश करेंगे प्रैक्टिकली कैसे समझ में आता है। तो प्रैक्टिकली समझने के लिए हमारी कल्पना में तीन पीढ़ी परिवार, हम सभी, ये ये आसान है ये कल्पना, क्योंकि हम सभी परिवार में ही पैदा हो गए। तो परिवार में हम पैदा हुए तो हमारे लिए तीन पीढ़ी को कल्पना में लेना ये सहज है। <clears throat> तो तीन पीढ़ी हमारे कल्पना में होना, तीन पीढ़ी मिल करके जो होता है उसे हम परिवार कहते हैं। अब अब वो प्रयास होना है जिसके लिए हम लोग एकत्रित हुए हैं। इतना तो हमको पता है, परिवार होता है, उसमें तीन पीढ़ी होता है, इतना तो पता है। क्या नहीं पता? परिवार एक व्यवस्था है, ये नहीं पता है। और ये नहीं पता होने के हमारे पास उस प्रकार के लक्षण आ रहे व्यक्तियों में। क्या-क्या लक्षण आ रहे? <clears throat> तो उसमें से तीन मुद्दे यहां पर मेंशन किए हैं कि हमारे में ये लक्षण आ रहा है, हमारा ऐसा बिहेवियर आ रहा है, हमारा ऐसा व्यवहार या हमारा ऐसा बर्ताव हो रहा है कि हम ये मान चुके कि पैसा ही सब कुछ है। अब अगर ये यदि हमारे में घर कर गया है कि पैसा ही सब कुछ है, तो आप थोड़ा सा कल्पना करके देख सकते हैं कि यदि ये मेरे में आ गया है <clears throat> तो फिर परिवार व्यवस्था है ये समझ में नहीं आएगा। कि मान लो पैसा ही सब कुछ है, ऐसे सोच करके मैंने खूब सारे पैसे कमा लिए या कमा भी रहा हूं, तो फिर मेरे में कई प्रकार के दुर्गुण रिफ्लेक्ट होने लगते हैं। उससे पहला दुर्गुण है कि ये सब कुछ मेरी वजह से चल रहा है, ऐसे आता है, क्योंकि मैं पैसा कमाता हूं। पर अगर परिवार व्यवस्था देखेंगे तो फिर ये मेरे अकेले से तो नहीं चल रही है।
परिवार में कितने सदस्य हैं? प्रत्येक सदस्य के होने से परिवार है। ऐसा है कि नहीं? <clears throat> पर यह हमारी कल्पना में नहीं आ रहा है। प्रत्येक सदस्य का महत्व क्या है? प्रत्येक सदस्य का भाग क्या है? उसमें से पैसा कमा करके मैं एक भाग पूरा कर रहा हूं और वो भी एक आवश्यकता का भाग है, यानी ये वाला भाग, इतना ही भाग पूरा कर रहा हूं, क्योंकि पैसे से हम वस्तु लेते, सामान लाते हैं। <clears throat> उतने मात्र से पूरा परिवार का भरण पोषण मैं कर रहा हूं, अगर ऐसा फीलिंग आया तो फिर इस फीलिंग के साथ परिवार के अन्य सदस्य दबा दबा महसूस करते हैं, सफोकेटिंग महसूस करते हैं, सफोकेशन आता है। दूसरा, सुविधा ही जीवन शैली है। फिर यदि मैं सुविधाएं जमा कर रहा हूं, तब देखिए क्या क्या आ गया उसमें। फिर ये सुविधाएं तो हमारे लिए हैं, तो फिर सुविधाएं करते करते घर इतना भर गया कि हमारे लिए जगह नहीं बची, हम बाहर और सामान अंदर सुरक्षित है <laughs> और हम बाहर हैं। कितना समय हमारा घर में बीतता है अगर हम ऐसा देखेंगे तो। अच्छा चलो मान लिया, बहुत सारा सुविधा कर लिया, फिर एक और आता है, साइकोलॉजी के स्टूडेंट्स ध्यान देंगे, फिर धीरे धीरे उन सुविधाओं से हम चिपक जाते हैं। ना तो वो सुविधा का लाभ लेने बनता है, ना तो वो सुविधा किसी को देने बनती है, है कि नहीं? फिर एक रोल मिल जाता है, शायद वो रोल हमारे में से कोई भी नहीं चाहेगा, पर ये मिल तो रहा है। उस रोल का नाम है चौकीदार। इन इन सुविधाओं के हम कौन हो गए? चौकीदार हो गए। फिर बुढ़ापे में एक लाठी पकड़ करके दिन भर देखते रहना है, सामान कहाँ जाता है, इधर का इधर, इधर का इधर। फिर चौकीदार बन गए। फिर ये हमको अच्छा नहीं लगता कि हम चौकीदारी करें, क्या इसके लिए पैदा हो गए, क्या इसके लिए, अब बाप रे अब ये सब लेट हो गया, अब क्या फायदा।
<clears throat> सुविधाओं का उपयोग होता है, सुविधाओं का सदुपयोग होता है, सुविधाओं का प्रयोजन होता है। ये नॉलेज है, ये ज्ञान है, ये ज्ञानार्जन होना है कि सुविधा का उपयोग होना है। और भले ही मैंने परिवार में सुविधाएँ लाई, मेरे वजह से परिवार में सुविधाएँ आए होंगी, पर उपयोग का अधिकार सभी का है। है कि नहीं? उपयोग का अधिकार सभी का है। ये जगह हमारे में खत्म हो जाती है जब हम इस पर अड़ गए। और तीसरा, इंद्रियों में ही सारा सुख है। वो ट्रेन का एग्जाम्पल दिया मैंने, है कि नहीं? <laughs> एक और बोली भाषा वाला लेता हूँ, मसाला थोड़ा सा नींद चली जाए, थोड़ा सा मरे जा रहे लेकिन गुलाब जामुन नहीं छोड़ना है, ऐसा भी है। <laughs> ऐसा है कि नहीं? मरे जा रहे लेकिन गुलाब जामुन नहीं छोड़ना है, मर जाऊँ चलेगा लेकिन क्या चाहिए? चाहिए। <clears throat> बोलने को ये सब आसान है, थोड़ा बहुत हम हँसते भी हैं, लेकिन यदि हम इन मुद्दों के साथ हैं तो फिर ये जीना नहीं बनता है। फिर जो है ना, परिवार में जो भागीदारी है, इस भागीदारी को फिर हम व्यवस्था नहीं समझते, फिर वो हो जाता है शासन। फिर हमारे द्वारा परिवार में क्या होने लगेगा? शासन होने लगेगा। शासन का नाम है, दूसरा नाम है दूसरे पर नियंत्रण। अब देखिए, इसको समझना होगा। दूसरे पर नियंत्रण ये अच्छा ही है, इसको जांचिए। हम दूसरे पर नियंत्रण करें ये अच्छा है, इसको जांचिए। हम्म, पर ऐसा हो रहा है कि नहीं? हम्म, बिल्कुल ठीक है दीदी।
बहुत अच्छा अच्छा पॉइंट है।
हर वक्त ये रखना कि नियंत्रण नहीं हो होगा तो शायद व्यवस्था ही का एक भाग है नियंत्रण।
आएगा आएगा धीरे से।
हाँ जी हाँ जी।
क्या पढ़ाते हैं?
Social science and English sir.
वाह वाह, बढ़िया। एम ए सोशोलॉजी,
नहीं, in school I am teaching, teacher है वहीं पे।
ठीक है। एम ए, एम ए हुआ होगा ना, सोशोलॉजी में हुआ होगा, है कि नहीं?
हाँ जी दीदी। हाँ जी सर।
देखो बहुत अच्छा है, अच्छा अच्छा पॉइंट है। देखो अभी हम वापस आते हैं। जीवन विद्या मतलब जीने की कला। हम्म, अब हमें बच्चे में ये कला विकसित करनी है कि बच्चा स्वनियंत्रित हो जाए। जब बच्चा स्वनियंत्रित होना है, ये स्वनियंत्रण का ही दूसरा नाम है बच्चा, भले ही छोटा हो। बढ़िया, तो मैं भी स्वनियंत्रित होना चाहती हूं, संतान भी स्वनियंत्रित होना चाहता है। ये एक बार हमारी समझ में आ गया, फिर हम ईमानदार होते। तो जो बच्चे के लिए जो हम नियंत्रण करते हैं उसमें खूबी ये आती है कि बच्चा कैसे स्वयं नियंत्रित हो। इस अर्थ में हम कुछ नियम का चर्चा करते हैं, पर हम बच्चे के नियंता नहीं होते। बच्चे के साथ नियम पूर्वक जीने की बजाय नियम हमारे रहस्य में जो बिहेवियरल रिफ्लेक्शन बच्चे में जाती है कि मां हमको कंट्रोल करती है, तो फिर उसका रिएक्शन आएगा। सही है कि नहीं? ये खूबी पहचान पाना कि बच्चे में भी स्वनियंत्रण का मटेरियल है, ये मैं कैसे कितने प्रकार से उसको ध्यान दिला पाऊं, यही तो बच्चे को बड़े करना हो गया, यही कला है। चार कलाएँ हैं उसमें। बच्चा आज्ञा पालन मानता है, आज्ञाएँ हैं हमारे पास तो वो आज्ञा मानेगा। समझदार व्यक्ति का आज्ञा पालन किया जाता है, इसलिए हमको समझना होगा, तो बच्चा आज्ञा मानता है। बच्चा नियंत्रण को समझता है, बच्चा सहयोग को समझता है, बच्चा संबोधन को समझता है। ये चार फ्रेम में आज्ञा पालन, नियंत्रण, सहयोग और संबोधन, ये चार फ्रेम है। इस चार में बच्चे के विकास को हमको भावनिक विकास होता है इससे। बढ़िया। अभी बच्चे को रिश्ते समझाने हैं, उसका पहला क्वेरी रहता है ये कौन है। एक सर्टन एज तक बच्चे संबंध में क्वेरी करते रहते, क्योंकि बच्चे का भावनिक विकास व्यवहार से ही संबंधित रहता है। मैंने कहा ना, इस व्यवहार को छोड़ करके अभी ब्रेन भी तैयार नहीं है, हमने पेंसिल दे दिया और पेंसिल में ए बताया, ए उसने देखा नहीं है, उसकी कल्पना में ही नहीं है। सहज कल्पना में बच्चे के संबंध पहुंचते हैं। संबंध की शिक्षा हमने छोड़ दी और हमने ये जो काल्पनिक शिक्षा है, ए कहीं एग्जिस्टेंशियल डिजाइन में ए नहीं है, ए एक चिन्ह हमने बनाया। तो हम पहले भाषा देने के लिए जिद्दी हो गए, भाव पक्ष ओझिल हो गया। तो संबंध से बच्चे में भाव पहुंचता है। और अगर आप नियंत्रण की बात करते हैं, बच्चे भाव से नियंत्रित होते हैं। उसको भाव कनेक्ट हो गया, जिससे उसको भाव मिलता है उससे वो नियंत्रित रहता है, जिससे भाव नहीं मिलते उससे वो नियंत्रित नहीं रहता। ऐसा है कि नहीं? तब जब बच्चों को हम संबंध की पहचान कराते हैं तब संबोधन दे देते हैं। बढ़िया। पूर्णता के अर्थ में बोधन क्रिया, उसका नाम है संबोधन। बढ़िया है। तो संबोधन से संबंध, बच्चा प्रकृति के साथ भी है, बच्चा मानव के साथ भी है। प्रकृति की जो रियलिटी है उसको भी हम संबोधन देते हैं। ये पानी है, ये हवा है, ये आग है, ये भी एक संबोधन है। मानव के साथ ये मामा है, ये चाचा है, ये भाई है।
बढ़िया है कि नहीं? ये संबोधन है। ये कला हमको अवगत होना, हम बड़ों को अवगत होना, तो बच्चे में खूबियां दिखती हैं। जैसे ही उसमें भाव पक्ष से बच्चा पुष्ट होने लगता है, अपने आप उसमें वो खूबियां उभर के आने लगती हैं। फिर हम राजा मुन्ना ऐसे कहते हैं, जब वो भाव को कनेक्ट होता है तभी राजा मुन्ना है। जब वो टै टै करता है, मारता है, ये राजा मुन्ना नहीं है, है कि नहीं? जब हम ही को पीटता है, क्या का राजा मुन्ना। <laughs> जब वो हमारे भावों को कनेक्ट करता है। हम्म, जन्म जन्मों के प्यासे हैं, ऐसा, ऐसा लगता है हमको। मान लो हम बीमार हैं, सिर दर्द हो रहा है हमको, और छोटा बच्चा आके पूछता है माँ बीमार हो क्या, सिर दबाऊं के ऐसे पूछता है, तो हमको लगता है आहा हा स्वर्ग मिल गया, कहाँ थे अब तक पुत्र। <laughs> है कि नहीं? ये प्यास है। कोई हमको पहचानता है, ये प्यास है। ये नॉलेज उसमें जा रही है, ऐसा देख करके हम तृप्त होते हैं। ये कला, ये खूबियां।
लेकिन भैया आजकल माएँ और पापा जो है जब सौ में से सौ नंबर आते हैं तभी कहते हैं राजा बेटा राजा मुन्ना जो है।
हम्म,
<laughs> इसके अलावा नहीं बोलते जो है, ये सबसे बड़ी बात।
ठीक है, समझ में आ रहा है? <clears throat> बोलिए। हम्म, वॉलेंटियर, हैप्पी टू हेल्प। हाँ, बड़ा अच्छा नाम दिया है। <laughs>
सर मैं इन्हीं के रिलेशन में बात करूंगी कि जैसे अभी सर ने बताया कि भाई वन नंबर या तो ये तो अपेक्षा के रूप में ही आया, लेकिन यही चीज़ चल रही है कि बच्चे भी अपेक्षित ही रहते हैं कि मेरी ख्वाहिशें पूरी हो गई तभी मम्मी पापा की बातें सुनी जाए। सेम वहीं पे पापा मम्मी भी वैसे हो गए कि प-, बच्चा फर्स्ट नंबर लेके आए तभी उनको बड़ा राजा बेटा बोला जाए। तो ये अपेक्षित रिलेशनशिप ही शायद बड़ी इसमें दुविधाजनक लग रहा है जो तीन परिवार।
हाँ, दलदल, अपेक्षाओं की दलदल से दुविधाजनक हो गया, दलदल में फंस गए अपन।
हाँ, और यही शायद ये वर्ड आपने जो बोला अभी झेलना और झेल झिलाना, ये दोनों शायद तीनों पीढ़ी अभी जो परिवार में फोकस हो रहा है वो सभी एक दूसरे को यही समझ रहे हैं मैं झेल रहा हूँ।
हम्म, हम्म,
जो तीनों पीढ़ी है अगर दिनों को देखा जाए तो अगर हम लोग जब पेरेंट्स काउंसलिंग करते हैं तो यही फोकस में आता है कि तीनों पीढ़ियाँ एक ही शब्द बोलती है, हम झेल रहे हैं।
हम्म। ओ, हम झेल रहे,
तो ये झेलना और झिलाना जो वर्ड है वो तीनों पीढ़ियों में चल रहा है अभी।
सही बात है। तो अब पलटना होगा कि नहीं? पलटना होगा, इसलिए समझना होगा। और इसका हमारे पास कोई कंटेंट नहीं है। हाँ हाँ हूँ हूँ, ये जैसे साइकोलॉजी के लोग फिर सुनते हैं सुनते हैं, अगली डेट में आना है, ऐसे ही कैसे, इससे अधिक नहीं है। <laughs> <laughs> हाँ ठीक है ठीक है, ओके ओके, क्या करें, होता ही है, हम सब सब बच्चे ऐसे ही आजकल, क्या करें। <laughs> ठीक है, अगली बार आना है ना, फिर बात करते हैं, ऐसे करके हो गया। फिर जब तीन विजिट के बाद वो तो विजिट पे विजिट बुला रहे, फिर आप आप ही कहोगे क्या करें, अरे हमारा नहीं सुलझाए, आपका कहाँ सुलझा लेंगे। <laughs> ऐसे कुछ कुछ हो रहा है। <clears throat> बहरहाल, तो अब इस सब पर पुनर्विचार करना होगा। ये हम कर रहे पर ये करते करते कब लिमिट क्रॉस हो गई हमको पता नहीं लगा, है ना। और उसका एक एक गंभीर बीमारी जो अभी दिख रही है उसका नाम है उन्माद। उसका नाम है उन्माद। उन्माद मतलब हद से ज्यादा होना। सरल अगर इसको समझना चाहेंगे, पागलपन। <clears throat> पागलपन, पैसे के लिए पागलपन, सुविधाओं के लिए पागलपन, है कि नहीं? क्या कहेंगे बताइए? सब कुछ है, फिर भी चौबीसों घंटे दिमाग में यही चलता है, और कौन सी सुविधाएं लाएं। हम एक दूसरे के घर जाते हैं, क्या देखते? एक दूसरे के घर जाते क्या देखते? ईमानदारी से बताएं, है कि नहीं? हाँ बिल्कुल, हमारी एकदम जूम करके देखते, अच्छा ये सुविधा, ये सुविधा, ये सुविधा, दुखी होके वापस आते, क्योंकि हमारे पास वो है नहीं। फिर हमारी एक लिस्ट बनती है कि अगले दो साल में इसको लेना है, ज़रूरत है नहीं है, विवेक पक्ष काम करना बंद कर दिया, उन्मादी हो गए।
सर
हम्म जी
सर तो जो बच्चे हैं उसको मोटिवेशन कैसे दिया जाए? मीन्स
पॉइंट बहुत अच्छा, बच्चों के लिए मोटिवेशन। कौन से आयु के?
सर सभी I mean
नहीं देखिए अभी <clears throat> स्पेसिफिक है ना, देखिए कला
for for an एग्जांपल मेरा बच्चा है is five years of age and I am being a teacher जब स्टूडेंट्स बड़े बच्चों को सिखाते हैं राइट तभी भी उसको मोटिवेशन कुछ देना पड़ता है।
हो, हम्म। बढ़िया।
Then and then they are interested in that particular topic otherwise वो थोड़ा इंटरेस्ट नहीं लेते हैं या तो ऐसा होता है।
हम्म जैसे फिर से कहिए कौन से टॉपिक पर?
For an example career oriented for an example कोई एक सब्जेक्ट में लेता हूँ तो वो कैरियर ओरिएंटेड आगे आपको हेल्प कैसे करेगा? उसके अकॉर्डेंस उसको मोटिवेशन पहले मुझे देना पड़ता है एंड then they are taking नहीं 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 uh, दोनों के बारे में बता रहा हूँ मैं।
पाँच पाँच साल के बच्चे को? ओके।
पाँच साल के बच्चे को तो uh, उसको फिर uh, कोई कंपटीशन है फॉर एन एग्जांपल अभी रिसेंटली एक कंपटीशन हुई थी तो मैंने उसको बोला कि तू इसमें अच्छी तरह से परफॉर्म करेगा तो मैं तुझे तेरा जो टॉय है वो स्पेसिफिकली ले दूंगा।
हम्म हम्म हम्म।
इन that way
ठीक है ठीक है देखिए बहुत अच्छा अच्छा पॉइंट कर रहे हैं।
तो फिर उसको कैसे मोटिवेशन दिया जाए?
क्या पढ़ाते भैया आप?
Sir basically mechanical subjects
okay okay. देखिए भैया <clears throat> अब ये सब हमको अच्छे से ही एनालिसिस होना होगा समझना भी होगा है ना? अब स्थिति क्या हो गया अगर विश्लेषण करेंगे? कंपटीशन में भेजने का मतलब है कि ये एक पिता के रूप में आप चाहते हो कि ये आगे बढ़े। ऐसा ही है ना?
हाँ सर राइट
देखिए अब ये ये जेन्युइन फीलिंग है। आगे बढ़े एक्सपोजर बढ़े ये जेन्युइन है। अब इस मुद्दे पर प्रेरणा देने की बजाय हमने एक शॉर्टकट अपनाया और वो घातक हो सकता है। वही है जो टॉय, एकदम ऑपोजिट है। जिस आगे बढ़ने की डोमेन में आप उसको ले जाना चाहते, उसका सपोर्ट क्रिएट करने की बजाय एकदम से मनोरंजन की दुनिया में ढकेल दिया टॉय दे करके। ये बच्चे में एक तरह से द्वंद्व गहराता जाता है। और अगर आप इसकी दृष्टि देखना चाहेंगे तो ये जो टॉय वाला है उसको कहते हैं लालच, प्रलोभन।
हाँ वही वही सर हम कई बार वाइफ से भी बात करते हैं कि भाई इसको कैसे दूर किया जाए मीन्स।
हो, बिल्कुल ठीक। और ये अगर हम ऐसे चलते रहेंगे तो धीरे धीरे ये जो अभी दीदी पूछ रहे थे वो फिर बच्चे पर नियंत्रण एस्टेब्लिश होने लगता है। वही शासन है। इसलिए हमें बच्चे के बारे में विजन आना बहुत ज़रूरी है कि ये बच्चा बड़ा होता है, ग्रो होता है, मतलब क्या होता है, ये हमको समझ में आने की आवश्यकता।
अन्यथा ये टॉय वाला मटेरियल दे करके फिर धीरे धीरे फिर दूसरा टॉय, फिर और फिर और, ऐसे बढ़ते जाएगा। फिर एक समय आएगा कि वो पूरा नहीं कर पाओगे आप। फिर जिस समय हम पूरा नहीं कर पाते वो आपके लिए भी अच्छा नहीं है, बच्चे के लिए भी अच्छा नहीं है। अब तक वो विश्वास करता है कि आप उसके लिए कुछ करते हो, अभी उसकी कल्पना में नहीं है टॉय का मतलब क्या होता है। पर हम बड़े हो गए, हमको समझ में आता है टॉय देने का मतलब है उसको साइकोलॉजिकली डैमेज करना हमने चालू कर दिया। बिना प्रलोभन के आगे ही नहीं बढ़ेगा। सही है?
तो सर क्या किया जाए? I mean
अरे तो पहले उसको तो पकड़ेंगे ना, फिर आ, आते हैं ना उस पर,
ओके।
बिल्कुल आएँगे। तो अभी अभी तो उत्तर यही है कि पाँच साल के बच्चे का मानसिक विकास होना मतलब क्या है, इसका दोनों को, पति पत्नी या पेरेंट्स को समझ में आना जरूरी है। अभी बहुत छोटा सा मुद्दा लगता है, पर अभी उनकी आदतों में काम होना जरूरी है। अभी पाँच साल का हो गया कि नहीं?
हाँ सर।
हम्म, अभी उनकी आदतों में काम करना जरूरी है। परिवार में रहने के लिए कुछ आदतें इसी आयु से पकड़ में आती हैं। एक दूसरा, जैसे अभी हमने संबंधों में कहा, संबंधों में अधिक अधिक उसका एक्सपोजर होना जरूरी है। उससे साइकोलॉजी में सोशियो इमोशनल डेवलपमेंट कहते हैं। कल को जब हमारे जैसा बड़ा होगा तो अब समाज में आएगा, समाज में आएगा तो संबंध आएँगे, संबंध आएँगे तो उनके साथ बिहेवियर कैसा करना है उसके चैलेंजेस खड़े होते। तो अभी से, बचपन से ही उनको सोशलाइजिंग में हमको धीरे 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 डेवलप करना होगा। और वही वो खुश भी रहता है, उसको टॉय की जरूरत नहीं है। उसकी कल्पना होती है अनेक अनेक प्रकार से, विशेष करके स्टोरीज में कल्पना होता है, है कि नहीं?
हाँ सर।
नेचर को देखने में कल्पना होता है। तो आज के माता पिताओं को ये टास्क अब लेना होगा और उससे उसके एक्सपोजर हमको प्लान करने होंगे। तो उसका विषय वस्तु बदल गया तो टॉय उसकी कल्पना से चला जाएगा।
ठीक है।
करना है ना इस पर काम, इसीलिए तो चल रहा है।
हाँ सर, डेफिनेटली।
और रही करियर के बच्चों की बात है, तो करियर का मतलब है उपयोगिता। इंटरेस्ट और करियर में अंतर है। युवा को इंटरेस्ट और करियर का भेद समझ में आ गया। करियर का मतलब मेरे अनुसार केवल आजीविका है। यदि युवा को अपनी आवश्यकता पता लग गई तो उसको पता लगता है कितने पैसे में हमारा चल जाएगा। लेकिन करियर के चक्कर में इंटरेस्ट मारा जा रहा है, इसलिए ये युवा शुष्क दिखाई देते, सूखे हैं। कितने आयाम में जिंदगी है उसका अनुमान नहीं है, कल्पना नहीं है। आयाम सुनने हैं, कितने आयाम हैं? कहाँ गई योगिता दीदी? बोलिए आयाम, कितने आयाम में जिंदगी? देखिए इनके पास उत्तर है। पांच छह मुद्दे में जिंदगी समट गई। यही है आज का युवा, यही सोच रहा है शायद। क्या यही है या और भी है जिंदगी? <laughs>
अभी हमारा जीने का जो शैली है उसमें हमने वो एक बहुत लिमिटेड दायरा है। साल में एक बार घूम के आओ, तीन चार मूवी देख के आओ, हर महीने एक बार रेस्टोरेंट जाके आओ और थोड़ा शॉपिंग कर लो, घर में सामान दो तीन साल में चेंज कर दो, कार ले लो, बस हो गया। <laughs> और इतना होता है तो किसी को प्रॉब्लम भी नहीं है। जब संबंधों में आता है तब पता चलता है कि अच्छा इससे नहीं हो रहा है पूरा।
इतना ही करियर का इमेजिनेशन इतना ही है, और हम सब इतने में ही सिमट गए हैं, है कि नहीं? क्या आदमी, इस आदमी की इतनी चर्चा है कि इसकी क्रिएटिविटी है, इसके पास दिमाग है, ये जानवरों से भिन्न है, और ये आदमी इतने में ही सिमट गया। चुपचाप रहता तो प्रॉब्लम नहीं था मित्र, इतना बैठने की जरूरत नहीं थी। किसी को क्या प्रॉब्लम है जी इसमें? लेकिन इतने में नहीं रहा। जो ये सब करते करते हमको ये जो उन्माद आ गया, उस उन्माद से धरती बीमार हो गई। ये पता है हुआ है कि नहीं अभी? हम्म, धरती का बीमार होना ये हुआ है कि नहीं?
हाँ, और मानव क्या हुआ? उन्माद से मानव अपराधी हुआ। पहला अपराध यह है कि धरती से सामान चुराता है। देखिए होता है क्या ये कल्पना, धरती से सामान चुराना, चुरा रहे कि नहीं अपन? चुराना ही कहेंगे। अपहरण करना, धरती के सामान का अपहरण करना अपराध हो रहा है। तो अगर जैसे दीदी बताई ऐसे चार पांच मुद्दों में अगर जिंदगी समेट जाती तो किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन ये समेटते समेटते हमने कहाँ हाथ डाला, ये एक बार हमको सोचने की जरूरत है। हम जिस धरती पर रह रहे हम वहीं हाथ डाल दिए और इसमें अतिक्रमण हो गया, ये बीमार हो गई और आदमी अपराधी हो गया। हाँ, और काट रहे। पहले सुनते थे कि ग्लोबल वार्मिंग, अब क्या आ रहा है? हाँ, इट्स बर्निंग और बॉइलिंग। तो ये जो बच्चे हैं, क्या ये बच्चे यही देखने के लिए हमने पैदा किया था? इस पर हमको सोचना है। तो बच्चा बचपन से उन्मादी नहीं पैदा होता, लेकिन जिस प्रकार से आज व्यवस्थाएं हो गई हैं कि ये उन्माद की हदों में न चाहते हुए भी उन्माद में आ गया। क्या यही आदमी का डेस्टिनी है कि ये करना या, या ये, ये स्वीकार हो रहा है? ये देखिए, धरती स्वर्ग होना, हमारी संतान को हम क्या, क्या चीज के लिए पाल पोस के बड़ा करेंगे? धरती स्वर्ग होने में कंट्रीब्यूशन। दूसरा, मानव, जो कि वो बच्चा स्वयं मानव है, माय-, मानव देवता होने में कंट्रीब्यूशन, और धर्म सफल होने में कंट्रीब्यूशन।
आज हम सब लोगों को मन लगाकर पूरे मनोयोग से, क्योंकि अब ये, अब धरती ही बीमार हो गई तो अब ये सबके लिए संकट है। ये हमारी नैतिकता को आवाज है कि हम कब तक अब चुप रहेंगे, कि कुछ करेंगे भी, और करेंगे तो कैसे करेंगे, ये सोचना है। तो जो हमारे में जो कैपेबिलिटीज हैं, मानव होने के नाते जो कैपेबिलिटीज हैं, इन कैपेबिलिटी को ये करने में और आगे बढ़ाना है या फिर धरती स्वर्ग होने में हमारी कंट्रीब्यूशन देनी है, ये सोचना होगा। क्या स्वीकार हो रहा है? क्या स्वीकार हो रहा है? ये चीज, ये होना है या ये होना है? तो जीवन विद्या की आश्वस्ति है कि धरती स्वर्ग होने में हमारी कला विकसित होना, तभी जिएंगे। ये कला होगी क्या? धरती को बीमार करना ये कला है? ये तो कोई कला नहीं हुई। बिजली चाहिए, स्वीकार है, पर बिजली आने के लिए कोई कला होगी तो धरती का शोषण करके तो ये बिजली की कला नहीं चाहिए ना। ऑल्टरनेटिव क्या, विकल्प क्या है, ये हम आने वाले दिनों में इसको समझने का प्रयास करेंगे। इसलिए समझ में ये आ रहा है रियलिटी कुछ और है और हम कुछ और कल्पना कर बैठे। फिलहाल हम सभी की, इस हॉल में जितने भी लोग बैठे हैं, हम सभी के अंतःकरण में देखें, यही रियलिटी समझ में आएगी। हम सब यही चाहते हैं, लेकिन चाहते ये हैं, लेकिन हमारे द्वारा ये हो रहा है।
ये जरा अस्तित्व मूलक है, अस्थि का वो तो सही है कि चलो जो एग्जिस्टेंस है जिसका एग्जिस्ट करती, मूलक शब्द है, ये थोड़ा सा एक्सप्लेन।
हम्म हम्म हाँ, मूलक का मतलब है अब जो भी हम सोचेंगे उसके मूल में अस्तित्व देखना होगा। थोड़ी देर के लिए यदि हम धरती के अस्तित्व को पहचानते तो क्या हम उसको बीमार करते? सरल मुद्दा है।
यदि उसको बीमार कर रहे, इसका मतलब उसके अस्तित्व को समझे नहीं। सूत्र है, एक सुंदर सूत्र है, समझ है तो गलती नहीं, गलती है तो समझ नहीं। धरती के बारे में यदि हमें समझ होती तो धरती का बीमार होना यह गलती हुई या नहीं हुई? कि नहीं हुई? कि गलती हुई? ये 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 एक्सेप्टेंस, इस एक्सेप्टेंस का नाम है ज़िम्मेदारी।
अभी माल में जाते हैं, इतने इतने कपड़े लाके भर देते हैं। हम जब बच्चे थे गाँव में तो चार भाई बहन होते थे, छोटे वाला इंतजार करता था कि कब जो है बड़े वाले का कुर्ता मैं पहनूँगा आज, है ना, कब इसका जो है पैंट फटेगी तो मैं इसकी <laughs> दादी हमारी निक्कर बनाएगी इसकी।
हम्म।
तो आप ये देखिए कि कितना अच्छा प्रकृति के साथ आज अलमारियाँ भरी पड़ी है, जब जरूरत पड़ती है तो ढूंढना मुश्किल हो जाता है। तो ये <laughs> धरती को बना ही दिया हमने।
हाँ, तो, तो सोचने के लिए हमें सोचना होगा कि हम जिम्मेदार लोग हैं क्या, और जिम्मेदार व्यक्ति धरती को बीमार करते हैं क्या, और ये जो मानव का अपराधी होना, यदि हम जिम्मेदार हैं तो क्या हम मानव को अपराधी बनाएँगे या बनने देंगे? ये सोचना होगा। तो मूलक का मतलब है जिसके मूल में अस्तित्व है। तो ठीक, फिर उसको हम कंक्लूड करेंगे कि समझदार हैं तो ईमानदार हैं, ये पक्का। ईमानदार हैं तो हम जिम्मेदार हैं, ये पक्का। और जिम्मेदार हैं तभी, जिम्मेदार हैं तभी हम भागीदार हैं, ये पक्का। ये सूत्र बना। समझदारी, ईमानदारी, जो समझा है उसके प्रति ईमानदारी और ज़िम्मेदारी और भागीदारी। वापस एक बार, ये जो चौखट कैसे समझ में आएगा? तो ये जो चौखट है समझ में आएगा जब हम परिवार एक व्यवस्था है इसको समझने की कोशिश करेंगे।
जब परिवार एक व्यवस्था है इसको समझते हैं, तो फिर व्यवस्था है तो व्यवस्था में भागीदारी है, यह समझ में आता है। जब व्यवस्था में भागीदारी समझ में आती है तो फिर हमें व्यवस्था समझना होगा। ये ये इससे अगर हम लोग काम करेंगे तो आप देखिए ये उन्मादी बनता है डिजाइन। पैसा ही सब कुछ है, ये यदि हमारा सोच में आ गया तो फिर हम उन्मादी हो जाते हैं। दिन रात पैसे के बारे में सोचते हैं। ऐसा हो रहा है कि नहीं हो रहा है? और मजे की बात, ये जो जीरो है ना, किसी के पास उसका पक्का जवाब नहीं है। क्या करोगे, कितने कितने जीरो में ये रुकेगा, इसका किसी के पास जवाब नहीं है।
अभी सर, अभी एक अखबार में पढ़ा होगा, मेरे राजस्थान में पूरे पंद्रह दिन पहले एक न्यूज आई थी कि बम्बई के अंदर एक ब- ब- लड़का है जो सब वो बीटेक वगैरह करके अट- तो वो सब पूरी कहानी आई थी, मेरे को अट्ठावन लाख रुपए मुझे मिलते हैं लेकिन मैं जिंदगी से <laughs> सुखी नहीं हूँ जो है, है ना।
हम्म
तो आज ये हालत हो रही है।
साधारण लोगों की बात है, अपन साधारण लोग मिलकर के सोचते, क्या सोचते कि अभी तक है ना, इसका एक छोटा सा तर्क, चलो मान भी लिया पैसा पैसा कर रहे, भाई कुछ तो फिगर होगा ना लॉजिकली, पर वो फिगर नहीं जनरेट हो रहा है। फिर हम कब तक मृग मरीचिका के रूप में हम इसके पीछे भागेंगे? और 24 घंटे दिमाग में चलने से उसके तनाव, खर्चा तो होगा, खर्चा होगा कि नहीं होगा? फिर खर्चा होता है तो तिल तिल दिल जलता है, ऐसे खर्चा होता है। खर्चा भाई परिवार में जी रहे तो खर्चा करना पड़ेगा कि नहीं? ना भी करो तो भी करना होता है। तो फिर हमारी भाषाओं में भी देखिए कैसे गड़बड़िया चल रहा है। पैसा, सोचते हैं कि बच्चों की शिक्षा, लेकिन जोड़ते हिसाब है, इसके लिए इतना पैसा लग गया, उसके लिए इतना पैसा लग गया, ये इन के इन प्रकार में हमारी सारी भाषा अगर मैं यूं कहूं तो व्यापारी भाषा हो गई है। और अपनों के साथ व्यापारी भाषा से काम कैसे बनेगा?
जहां संबंध होते हैं वहां हिसाब नहीं होता, जहां हिसाब होता है वहां संबंध नहीं होते। क्या चाहते, संबंध या हिसाब? चाहते क्या हैं? यदि संबंध चाहते हैं तो फिर वहां हिसाब नहीं होता। जांच के देख लीजिए। अभी हम बोलने को संबंध कहते हैं, लेकिन करने में हिसाब आता है। And it is very painful. जब हमको पता लगे हमारे ऊपर खर्चा हो रहा है, एक सोचने वाले व्यक्ति की कहानी बताता हूं, उसकी व्यथाएं हैं। जो व्यक्ति परिवार में सोचता है और जब उसको पता लगता है कि मेरे ऊपर खर्चा हो रहा है, वो सोचता मरना मंजूर है पर खर्चा मत करो। सही है क्या आ रहा है उसकी अंतरात्मा की आवाज? मरना मंजूर है पर क्या क्या मत करो मेरे ऊपर, कल को ये ना कहना कि इसके लिए हमने इतना खर्चा किया। क्या ये कहानी चाहते हैं? ये व्यथाएं चाहते हैं? इन्हीं व्यथाओं की तो कथाएं हैं और हर एक के पास ये कथा है। इसलिए युवा होते ही बच्चा जल्दी घर छोड़ना चाहता है, क्योंकि ये सारा प्रेशर उसके ऊपर है, खर्चा। तो ये जो, ये जो स्थितियां निर्मित हो रही हैं, इस पर हमको अच्छे से सोचना होगा, है ना। ये पुलिस विभाग के लोग बैठे हैं, है ना, पुलिस विभाग से हैं कि नहीं? देखिए भैया, अपराधी कहां से आ रहा है? देखिए भैया लोग भी क्या करें, अपराधी कहां से आ रहा है? समाज से अपराधी आ रहा है। अभी भैया लोगों से चर्चा करते, समाज मतलब क्या हुआ? हम लोग ही समाज है कि नहीं? हम लोग मतलब कौन? हाँ, ये चौखट आने की जरूरत है। हम लोग मतलब कौन हो गए? मतलब कोई अपराधी भी आ रहा है तो कहां से आ रहा है? ये स्रोत है भैया, इसको अपने को अच्छे से कसना होगा। यदि हम सब लोग, चाहे पुलिस से हो, प्रशासन से हो, शिक्षा से हो, ये जितना तंत्र है, यदि हम सब लोग मेहनत करेंगे इस जगह पर, परिवार, तो अपराधी आना कम होने लगेगा। ये परिवार में जो उन्माद आ गया, इस उन्माद से सहा नहीं जा रहा है तो व्यक्ति क्राइम करता है, तो उसकी साइकोलॉजी क्रिमिनल बनती है, क्योंकि कहीं ना कहीं उसको ठेस अपनों से ही पहुंची है। पैदाइशी कोई भी अपराधी नहीं होते।
परिवार की जो परवरिश मिलती है, उस परवरिश से यदि अभाव की परवरिश हो गई तो उसको करने के लिए वो कोई ना कोई क्राइम करता है। और कई लोग बताते भी, हमने कैदियों के साथ भी शिविर किए, वो तो हमको ये बताते, भैया हमारी गवाहियाँ मिल गई इसलिए हम अंदर है। ऐसे कई लोग हैं जिनकी गवाहियाँ नहीं और वो बाहर घूम रहे, ऐसा है कि नहीं? तो यदि हमारे परिवार से देवता होने होंगे तैयार, तो फिर ये जो हमारे में इसका अति हो गया, एक्सट्रीमिस्ट अप्रोच है ये, इसको हमको वापस पुनर्विचार करना होगा। पैसा ही सब कुछ नहीं है, पैसा एक विनिमय का माध्यम है, उससे वस्तु खरीदी जा सकती है, पर वस्तु का भाव उसे नहीं मिलता। भाव वस्तु का मिलने के लिए समझ ही होना होता है, तभी वस्तु का भाव कनेक्ट होता है। ऐसे ही सुविधाओं तक है, ऐसे ही इंद्रियों के बारे में। इसका मतलब क्या हो गया कि ये सभी मुद्दे, ये सभी मुद्दों से अब हमको नियंत्रण कैसे करना है ये सीखना होगा, ये समझना होगा। इन सभी मुद्दों का नियंत्रण कैसे हो, और ऐसा नियंत्रण पाने की कला, उसको हम जीवन विद्या कहते हैं। और ये पक्का है, अगर हमको समझ में आ गया हम नियंत्रित होते हैं, दूसरा विधि नहीं है। हमको समझ में आ गया हम नियंत्रित हो गए। और क्या हर व्यक्ति समझ सकता है? तो यहां से आश्वासन है, हर व्यक्ति समझ सकता है, हर व्यक्ति समझदार हो सकता है, या हर व्यक्ति समझदार होना ही चाहता है, परंतु उसको समझदार होने के लिए वातावरण कैसे समझा जाए, उसके लिए एक अध्ययन, और समझने के लिए संस्कार कहो या प्रवृत्तियां कहो, इन तीन चीजों का हमारे लिए कोई ध्यान नहीं होने से हम जैसे हैं वैसे बढ़ गए।
बढ़िया। तो कैसे समझ में आएगा? तो ध्यान रहेगा, तीन पीढ़ी को सतत अब सोचना होगा। तीन पीढ़ी मिलाकर के ही परिवार है। जो अब तक नहीं सोचे वो अब हम सोच में ले आएंगे, उसका नाम है व्यवस्था। तो परिवार एक व्यवस्था है, तीन पीढ़ियों की मिलकर के व्यवस्था होता है और उस व्यवस्था में प्रत्येक व्यक्ति को भागीदार होना होता है, तभी परिवार में तालमेल है। अब जब हम एक दूसरे का भाग को समझते हैं तो फिर हमारे में आदान प्रदान होता है, उसी का नाम तालमेल है। अब ऐसा कैसे भाग लिया जा सकता है? तब तब अपन ये कंक्लूड कर सकते हैं, इससे तो भाग नहीं लिया जा सकता। वेरी क्लियर। परिवार की व्यवस्था में भाग लिया जा सकता है तो वो भाग लिया जा सकता है परिवार व्यवस्था की समझ से। परिवार व्यवस्था को समझा कैसे जाए? अब यहां से हमारी पढ़ाई शुरू होती है। कैसे समझा जाए, क्या चीज समझ में, समझ कह रहे हैं तो ये क्या चीज समझ में आना होगा, तब हम कहेंगे कि ये जो समझ है हमें व्यवस्था की समझ में समझ आनी होगी, व्यवस्था की समझ होना होगा। चार मुद्दे हैं, इन चार मुद्दों को यदि हम लोग समझ लिए तो हमें व्यवस्था की समझ पूर्ण हो जाती है, पूरा हो जाता है। क्या क्या चीज समझना होगा? मानव में व्यवस्था, मानव में व्यवस्था, थोड़ी देर के लिए। हम्म, अब अब हमारे सामने द्वंद्व है। द्वंद्व मतलब अब हम लोग थोड़े से पशोपेश में है, क्योंकि अब हमको अपराधी भी दिखते, बल्कि ये ज्यादा दिख रहे। अब यहां तो कहा जा रहा है मानव देवता होना, अब इसमें क्या निर्णय हम करेंगे कि मानव अपराधी भी होता हुआ दिख रहा है, देवता तो कम दिख रहे। और एक साधारण मुद्दा, जिस किसी को भी देख रहे हैं कुछ ना कुछ कमी नजर आ रही है परिवार में ही।
इसलिए परिवार के अंदर संबंध फुलफिलिंग नजर नहीं आ रहे, कुछ ना कुछ कमियां ही नजर आ रही है। साधारण सा प्रैक्टिस बताता हूं, परिवार के अंदर ही हमारे बच्चों को कोई मिलने आता है तो हम लोग क्या बताते पहले? हम्म, इसलिए बच्चे जब कोई मिलने आता है तो बहुत सामने नहीं आते, उनको पता है ये कुछ ना कुछ तो बोलेंगे। <laughs> सबके सामने बदमाश है, जिद्दी है, सुनता नहीं, चालू कार्यक्रम। मतलब कोई आया और इधर उसकी लिस्ट है अपने बच्चों की, ऐसा करता है, वैसा करता है, वैसा करता है। अब मान लीजिए अब हम बड़े हो गए, अब हम लोग को तो समझ में आ रहा है, मान लीजिए हमारे ही बारे में कोई ऐसा चालू कर दे, तब हम कितना टिकेंगे उस जगह पर, सुनने के लिए कितना टिकेंगे? कमियां गिनाना, पढ़े लिखे आदमी का तो एक विशेष अधिकार है ये। पढ़ा लिखा आदमी है मतलब क्या करता है वो, पहले कमियां गिनाता है। बाबा जी उसको एक शब्द दिए, छिद्रान्वेषण। क्योंकि <laughs> पढ़ा लिखा है कैसे सिद्ध हो, कमियां निकालते तो पढ़ा लिखा सिद्ध हो। अच्छाई क्या है ये नहीं देखते, कमी क्या है पहले देखें। कितना दबाव है सोचिए। इसलिए घर में अब मेहमानी लगभग ना के बराबर हो गई, क्योंकि मेहमान बुलाना मतलब ये कमियों की आफत मोल लेना। <laughs> सबसे अच्छा उदाहरण शादी है। डरते किस लिए है? इसीलिए कि कमियां ना निकले। इसका सम्मान तो उसका सम्मान तो इसका सम्मान, ये कब नाराज होगा, ये कब कैसे होगा, ऐसा आप लोगों क्या होता है? कैसे होता है? तो बताइए फिर, फिर शादी, दो आत्माओं का मिलन, वो बेचारे तो दो कहीं किनारे ही रह गए। हाँ, जो सीनियर है उन्हीं के आत्मा नहीं मिली है, उनका आत्मा कहां से मिलेगा? सीनियर के ही आत्माएं नहीं मिली है, उन्हीं की आत्मा कुल बुला रही है। <laughs> वो तो बेचारे अभी नया नया प्रवेश किए, तो उनकी आत्मा कहां से मिलेगी? ये संकट है।
इस पर हमें अच्छे से काम करना होगा। कमियां निकालना, अच्छा ही देखना शुरू करते। छोटा सा अभ्यास है, हम अपने परिवारजनों की अच्छाई देखना शुरू करते हैं विथ कंटिन्यूटी, निरंतर देखना शुरू करते। ये कमियां निकालने वाला कार्यक्रम बंद हो जाता है। फिर यदि कोई कमी दिखी तो क्या करेगा? समझदार आदमी को यदि कोई कमी दिखती है तो वो क्या करेगा? हम्म, समझदार आदमी को यदि कमी दिखी तो वो क्या करेगा? हम्म, बढ़िया, उस कमी की वो क्या कर लेता है? जिम्मेदारी लेता है। बनना है ऐसा परिवार सदस्य। यदि हमारे परिवार में किसी चीज की कमी है, ये दिख गया हमको, तो जिम्मेदारी कौन लेगा उसकी? जिसको दिखा है वो लेता है। ये भागता नहीं, भाग लेता है। रनिंग अवे फ्रॉम सिचुएशन, ऐसे नहीं करता समझदार आदमी। सिचुएशन में खड़ा रहता है, कमियों को पूरा करता है। ये जिम्मेदार है कि भागें। अभी तो जगह ही तय नहीं है, यहां रहना है कि कहां रहना है कि कहां रहना है कि कहां रहना है, मरना कहां ये तय नहीं है। जब निश्चित ही नहीं है तो संबंध में जिया कैसे जाएगा? तो यहां से आश्वासन मिल रहा है कि मनुष्य देवता हो सकता है। तो ये जो देवता होता है उसका क्या डिजाइन है? देवता कैसे हुआ जाता है? देवता को कैसे पहचाना जाता है? इसको समझने का मतलब है मानव में व्यवस्था। इसको हम समझेंगे। तो साथ में अपराधी कैसे होता है ये भी समझेंगे, और देवत्व कैसे पहचानता है ये भी समझेंगे। फिर हम निर्णय करेंगे कि हमें अपराधी होना है या हमें देवता होना है। इसलिए <clears throat> इसलिए हम इसको हम कहेंगे ये प्रस्ताव है।
अब अब इतना मेरी ओर से इतना कहना बनता है कि अब अपराधी कैसे होता है, इसको क्या समझेंगे, क्योंकि हम अपराधी सिद्ध हो गए। धरती का सामान जो हम अपहरण कर लिए, अब हम बाध्य हैं कि इस अपराध को सुधार कैसे कर लिया जाए। ऐसे सुधार होने के लिए मानव में देवत्व होना या हमारा देवता होना, ये अब हमारी बाध्यता है। अन्यथा ये जो व्यवस्था है, ये परिवार व्यवस्था ये रहेगी नहीं। जब परिवार व्यवस्था ही नहीं रहेगी तो फिर सारे के सारे कैसे हो जाएँगे? सारे के सारे कैसे होंगे? अपराधी। ऐसा हो रहा है कि नहीं? अखबार देख लीजिए, समझ में आएगा। इसको थोड़ा सा अच्छे से समझना होगा। अब अब बाध्य हैं हम लोग कि मानव देवता कैसे हो, तो उसको हम समझेंगे मानव में व्यवस्था। तो जब मानव व्यवस्था में है तो फिर हम परिवार में व्यवस्था, जिस व्यवस्था की हम लोग बात कर रहे हैं, परिवार में क्या व्यवस्था है, इसको समझने का प्रयास करेंगे। एक दूसरे के साथ तालमेल पूर्वक कैसे जिया जाता है, ये समझेंगे। तीसरा है, जैसे अभी चर्चा हुआ, समाज में व्यवस्था। जहाँ हम लोग बैठे हैं, ये सामाजिक स्थल ही है। शिक्षा एक सामाजिक व्यवस्था का भाग है। अलग-अलग परिवार के प्रतिनिधि मिलकर यहाँ काम करते हैं या कहीं भी काम करते हैं, तो फिर ये व्यवस्थाएँ कैसी हों उस पर चर्चा करेंगे। और हम जिसके हम अंग अवयव हैं, प्रकृति, प्रकृति में व्यवस्था। तो इन चार व्यवस्थाओं की समझ, ये हमारा सिलेबस है।
बढ़िया। तो आपको सोचने के लिए कुछ मुद्दे देते हैं और फिर आज का हम यहाँ पूरा कर लेते हैं। सोचने के लिए मुद्दे, जैसे मानव में व्यवस्था, यह हमारा कल का शुरुआत का चर्चा रहेगा। कल सुबह हम मानव में व्यवस्था को समझने का प्रयास करेंगे। तो मानव में व्यवस्था, इसको सोचने के लिए दो तीन मुद्दे। मानव लक्ष्य, ये एक मुद्दा है। हम मानव हैं तो हमारा लक्ष्य क्या है? लक्ष्य को समझने के लिए दो मुद्दे कि मैं क्यों जी रहा हूं या रही हूं, हम लोग क्यों जीते हैं, और सही जीने का स्वरूप क्या है। और छोटे-छोटे मुद्दे कि अभी हमारी समस्याएं क्या हैं, एक मानव के नाते हमारी अभी समस्याएं क्या-क्या हैं, क्या हमको समस्याएं स्पष्ट होती हैं, हमारी समस्याएं क्या हैं, इस पर थोड़ा सा सोच के आइए। तो कल हम ये जो जीने की कला है, इस जीने की कला को व्यवस्था की समझ से थोड़ा सा स्पष्ट होने का प्रयास करेंगे। बढ़िया, कैसा रहा आज का? हम्म, ठीक चल रहा है, थैंक यू। तो मुझे लग रहा है एक 20 मिनट आपकी कोई एक इसकी एक प्रक्रिया है वर्कशॉप की, उसको पूरा करते and then we shall conclude. Thank you.
કાલે આપણે कल हम सभी लोग नौ बजे स्टार्ट होना है, तो आप पाँच दस मिनट पहले ही अपना स्थान ले लें। और सभी से रिक्वेस्ट है, अगर किसी।
को उनके बेटर हाफ के साथ आना है तो भी आ सकते हैं, क्योंकि ये समझने के लिए परिवार के साथ समझना सहज रहता है, आसान रहता है। तो सभी लोग अगर चाहें तो अपनी फैमिली के साथ, बच्चों के साथ भी आ सकते हैं, तो वो सभी के लिए ओपन है। और एक फीडबैक ઓલું કહેવાનું છે समरी टाइप दो पाँच मिनट में दर्शना मैम थोड़ा शेयरिंग करेंगे, फिर हम फ्री हो जाएंगे। ठीक। આમાં શું પ્રોસેસ કરવાની કહેશો તમે? આ સ્ક્રીન ડિસ્પ્લે કરો ને સ્ક્રીન.
आखिर ये पूरी प्रक्रिया एक वर्कशॉप के तौर पे हमने ली है, इसलिए एवरी डे जो भी हमारी लर्निंग्स हुई हैं, भैया ने जो भी हमसे बातचीत करी है, जो भी हमारी लर्निंग हुई है, उस आधार पे पांच एमसीक्यू की एक टेस्ट होगी, जो स्पेशली लोग जो फैकल्टी डेवलपमेंट से रजिस्ट्रेशन जिन्होंने किया है या इवन समाज से जो लोग जुड़े हुए हैं, साइकोलॉजी की जो स्टूडेंट्स हैं, आप सब उसको भर सकते हो, पर फैकल्टी के लिए this is compulsory, right, for the certification. समाज के लोग, उनके पास चॉइस है, उनको भरना है तो वो भर सकते हैं। ये फॉर्म हिंदी और इंग्लिश दोनों में अवेलेबल है, राइट। सिंपल पांच मुद्दे जो भैया ने डिस्कशन में लिए हैं उसी के आधार पे ये पांच क्वेश्चन डाले हैं। इससे हमारा भी ध्यान जाएगा, राइट। जब हम रिस्पॉन्ड करेंगे तो ये मुद्दे वापस हमारे ध्यान में आएंगे, तो ये एक पर्पस के साथ इसको हमने यहाँ पे इंटीग्रेट किया है। सिंपल क्वेश्चन है, अगर कोई डाउट हो तो आप पूछ सकते हो। सवारे જે ગ્રુપમાં મૂક્યું હતું, मॉर्निंग में जो हमने ग्रुप में डाला था, it was for the overall pre and post analysis. ये लर्निंग रिफ्लेक्शन है, ये दोनों क्यूआर कोड अलग है। हाँ, ग्रुप में डाल देंगे इसको। વીસીડીમાં નાખ્યું જ છે, ઈમેલ ફોરવર્ડ કરી દો। આ અલગ છે, સવારવાળું નથી। ये फोर थर्टी को हमने भेजा था। हाँ, फोर हाँ फोर फोर्टी थ्री के आसपास हमने भेजा था। छे, ओके, थैंक यू.